आज हम दोबारा एक जबरदस्त टॉपिक पढ़ने वाले हैं टेंथ के बच्चों का। सर हमें साइंस में केमिस्ट्री में बड़ी दिक्कत है, हमें साइंस में केमिस्ट्री में बैलेंसिंग नहीं आती, केमिस्ट्री के अंदर फॉर्मूले नहीं आते, साइंस के अंदर केमिस्ट्री के अंदर इक्वेशंस नहीं आती। मैं चाहता मेरे पास बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स हैं जो इस चैप्टर की बहुत जबरदस्त पीपीटीज बना सकते थे। आज मैं आपको विजन की ऐप के ऊपर सेल्फ डिजाइंड चैप्टर पढ़ाऊंगा एसिड बेसिस एंड सॉल्ट कि आपकी जिंदगी के अंदर एक ऐसा चमत्कार होगा जैसे बेसिस सॉल्ट्स का, आप हैरान, आप परेशान हो जाएंगे। Hello everyone, I welcome you back. आज हम दोबारा एक जबरदस्त टॉपिक पढ़ने वाले हैं टेंथ के बच्चों का। एक ऐसा टॉपिक जिसके कारण बच्चे बहुत सारे कहते हैं सर हमें साइंस में केमिस्ट्री में बड़ी दिक्कत है, हमें साइंस में केमिस्ट्री में बैलेंसिंग नहीं आती, हमें साइंस के अंदर केमिस्ट्री के अंदर फॉर्मूले नहीं आते, हमें साइंस के अंदर केमिस्ट्री के अंदर इक्वेशंस नहीं आती। एक ऐसा चैप्टर जो रीडिफाइनिंग चैप्टर है टेंथ की केमिस्ट्री का, सीबीएसई का, उस चैप्टर का नाम है none other than the acid bases and salts. बेटा ये चैप्टर बहुत बढ़िया चैप्टर है। मैं चाहता मेरे पास बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स हैं जो इस चैप्टर की बहुत जबरदस्त पीपीटीज बना सकते थे। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो बहुत सारे पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बना सकते थे बहुत जबरदस्त तरीके से। ऐसी प्रेजेंटेशन जो ना आपने कभी एडटेक प्लेटफॉर्म पे, चाहे यूट्यूब है चाहे कोई ऐप पे देखी होगी, बट आज मैं आपको विजन की ऐप के ऊपर सेल्फ डिजाइंड चैप्टर पढ़ाऊंगा एसिड बेसिस एंड सॉल्ट। और इस बात का मेरा दावा है, इस बात का मेरा आपसे प्रॉमिस है, ये चैप्टर पढ़ने के बाद, इस वीडियो पे चैप्टर के पढ़ने के बाद, आज के दिन के बाद आप ये कहेंगे कि सर अगर हमने कभी एसिड बेस सॉल्ट पढ़ा तो वो विशाल सर के साथ पढ़ा था हमारी विजन के ऐप के ऊपर, या अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हैं तो यूट्यूब चैनल के ऊपर। ये मेरा आपसे वादा है, ये मेरा आपसे एक प्रॉमिस है कि अगर आज आप कभी कहेंगे कि हमने कभी चैप्टर को अच्छे से सीखा, उसके अंदर हमारे फुल मार्क्स कभी आए तो विशाल सर के साथ सीखा, बट उसको सिखाने के लिए मुझे आपसे कुछ प्रॉमिस चाहिए। मेरा पहला प्रॉमिस है कि आपने अगले डेढ़ दो ढाई घंटे जितनी देर आप और मैं इस पढ़ाई की युद्ध के अंदर पढ़ाई करें, आपने अपना मोबाइल इस यंत्र को नोटिफिकेशन ऑफ करके मेरे साथ पढ़ाई कर रही है, सिर्फ और सिर्फ एसिड बेसिस सॉल्ट में। जैसे एक साधु ऋषि, जैसे हमारे माताजी, हमारे पिताजी, जैसे हमारे घर के बुजुर्ग घर में साधना में बैठते हैं, पढ़ाई में बैठते हैं, तो सिर्फ उस परमात्मा का नाम लेते हैं मोबाइल बंद करके। इसी तरह आज आपने इस परमात्मा जो कि आज आपकी पढ़ाई है, आज आपने सरस्वती जी का ध्यान लगाना है, सिर्फ पढ़ाई, अपनी सारी नोटिफिकेशन बंद कर देनी है। मेरी रिक्वेस्ट नंबर टू, अपना दरवाजा बंद कीजिए और इस ध्यान को कॉन्सेंट्रेशन से पढ़ना है। इन दो रिक्वेस्ट को मानिए और देखिए आपकी जिंदगी के अंदर एक ऐसा चमत्कार होगा जैसे बेसिस सॉल्ट्स का, आप हैरान, आप परेशान हो जाएंगे।
रेडी है इस चैप्टर को पढ़ने के लिए? तो say me yes in the comment section और give me a thumbs up. Very nice. चलिए जी, हम करते हैं एसिड Bases and Salts. अब बेटा एसिड Bases and Salts में क्या, हम इस चैप्टर को तीन ही विभागों में बांटेंगे। सबसे पहले हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे Acids क्या होते हैं, फिर हम पढ़ेंगे Bases क्या होते हैं, और फिर हम Acids एंड Bases की प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, और फिर हम Salts पढ़ेंगे। ये तीन विभागों के अंदर हम इस चैप्टर को पढ़ेंगे, ठीक है। तो जबरदस्त है। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, एसिड Bases and Salts को हम तीन विभागों में बांटेंगे। पहले हम पढ़ेंगे Acids, फिर हम पढ़ेंगे बेस, फिर हम पढ़ेंगे Salts. आइए मेरे प्यारे बच्चों, जब हम Acids पढ़ेंगे तो Acids के अंदर हमें कुछ चीजें समझनी है। जब मैं Acids पढ़ता हूं सबसे पहले मैं कुछ कंपाउंड्स का नाम लिखूंगा। मैंने कुछ कंपाउंड्स का नाम लिखा मेरे प्यारे बच्चों, आप जरा पढ़िए इन कंपाउंड्स को, बड़े आराम से पढ़िए। चलिए, कुछ कंपाउंड्स लिखे मैंने। बेटा आप सब मुझे इन कंपाउंड्स के अंदर कोई ऐसा चीज बताओ जो कॉमन हो इन सभी कंपाउंड्स के अंदर। Sir H C L, H two S O four, H N O three, H two C O three, H three P O three, H three P O four, C H three C O H, H C O three, common चीज। Sir these all compound, these all compounds contain hydrogen. बात समझते हो? These all compounds contain hydrogen. इसलिए ऐसे compounds which contain hydrogen as their ions, बेटा we term them as acids. तो अगर मेरे से कोई डेफिनेशन पूछे Acids की तो मैं लिख सकता हूँ Acids are the compounds, आप जरा समझना, Acids are the compounds which on hydrolysis, hydrolysis का मतलब होता है पानी में डिसॉल्व करने के बाद, which on hydrolysis give H3O positive or H positive ion in its solution. In its solution. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, अब देखो H3O positive ion का नाम क्या होता है सर? इसका नाम होता है हाइड्रोनियम आयन। मैं इसके बारे में आपको पढ़ाऊंगा आगे चल के। हाइड्रोनियम आयन हमने इस चैप्टर की पूरी जांच और पड़ताल करनी है। तो सर इन एसिड का नाम बताओ, अगर ये सारे एसिड हैं मुझे इनके नाम जानने हैं, जानिए बेटा। HCl आप सबको पता है, it is a hydrochloric acid.
It is a hydrochloric acid. मैं एसिड को साथ साथ प्रूव करूंगा। HCl plus H2O will give you H3O positive plus Cl negative. Then you have H2SO4. It is sulfuric acid. आपको जान के खुशी होगी जो सल्फ्यूरिक एसिड है that is also called as the king of chemicals. It is also used as the king of chemicals. अगर मैंने इसकी डिसोसिएशन की, इसकी डिसोसिएशन दो स्टेप्स में भी हो सकती है या सिंगल स्टेप में भी कर सकते हो। अगर सिंगल स्टेप में करते हो तो ये होता है, ठीक है। अगर आपने पानी नहीं डाला, अगर पानी डाल के करनी है तो कुछ इस तरह की होगी डिसोसिएशन इसकी बेटा, कुछ इस तरह की डिसोसिएशन होगी। बैलेंसिंग आप कर पाओगे मुझे उम्मीद है पूरी पूरी आपसे। अगर नहीं कर पाएंगे तो मैं अभी कर देता हूँ, यहाँ पे टू आ जाएगा। सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड के बाद आपके पास है nitric acid, this is the nitric acid. अब नाइट्रिक एसिड की अगर मैं डिसोसिएशन करूं, सब बच्चों ने बड़े आराम से समझना है। पानी के अंदर H N O three plus H two O क्या देगा बेटा, H three O positive plus N O minus one three, then you have H two C O three. The H two C O three my friends, it's called as carbonic acid. ये तो हम लोग सारे पीते भी हैं। It is the carbonic acid and the carbonic acid is used in the soft drinks. ये आपको सॉफ्ट ड्रिंक्स में पाया जाता है। H two C O three when dissociate in water, I would say, then again it forms. Then you have H3PO3, that is phosphorus acid, that gives you H3PO3 plus H2O. Again, in the presence of two water molecules will give you 2 H3O positive plus HPO minus 1, 3. Then you have H3PO4, that is phosphoric acid.
दोनों Acids में अंतर है मेरे प्यारे बच्चों। There is a lot of difference in this and in this. Now what does the phosphorus acid does? Three water molecules will dissociate with 3 H3O positive plus PO minus 3, 4 मेरे प्यारे बच्चों। Then you have CH3COOH plus water, it gives you acetate ion मेरे प्यारे बच्चों। ये आपको एसिटेट आयन देता है plus a hydronium ion. Then you have the formic acid. This is the formic acid, also called as the methanoic acid. मेरे प्यारे बच्चों, इसको हम मेथनोइक एसिड भी बोलते हैं। Now when this dissociates, what happens मेरे प्यारे बच्चों? Plus water, it gives you H3O positive plus this ion. This acid is particularly called as, this acid is called as ethanoic acid. Also, it is called as acetic acid. हम इसको एसिटिक एसिड भी बोलते हैं। ये आपको Acids की पता होनी चाहिए। सो, हम लिख सकते हैं these are the compounds जो पानी में डिसॉल्व होने के बाद H3O positive ion निकालते हैं। अब सर मुझे बताओ पहले H3O positive ion क्या होता है, थोड़े उसके बारे में डिस्क्रिप्शन बताइए। So H3O positive ion is basically an ion called as a hydronium ion. हम इसको हाइड्रोनियम आयन बोलते हैं। हाइड्रोनियम आयन क्या होता है सर, कैसे बनता है? मान लीजिए मेरे पास वाटर है, वाटर के अंदर अगर मैं H पॉजिटिव रिलीज कर दूं, ये मुझे फॉर्म करके देता है H3O positive ion. मेरी बात समझ पा रहे हो सर? ये बनता कैसे है बेटा? वाटर का एक मॉलिक्यूल है, वाटर के पास छह इलेक्ट्रॉन्स, ये वाटर बन गया मेरे प्यारे बच्चों। ये आपको पता, सारी क्लास को नहीं पता, मैं सिखा दूं। These electrons are called as the lone pair of electrons.
These are called as the lone pair of electrons. Lone pair का मतलब जो इलेक्ट्रॉन्स फ्री होते हैं उनको हम लोन पेयर कहते हैं। मान लीजिए एक क्लास में दस बच्चे हैं, उसमें सात बच्चे पढ़ रहे हैं, तीन बच्चे अकेले बैठे हुए कुछ नहीं पढ़ रहे, इसका मतलब वो लोन इलेक्ट्रॉन्स हो गए। इसी तरह इसमें छह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ऑक्सीजन में, है ना, ऑक्सीजन में छह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। सर नो कैसे बैलेंस, एटॉमिक नंबर कितना होता है ऑक्सीजन का? एट। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी आ गई? टू कॉमा सिक्स, सिक्स होते हैं। इन दो ने बॉन्ड बना लिए कोवेलेंट, इन दो ने लोन पेयर बना लिए मेरे प्यारे बच्चों, covalent bond between the non metals, non metals. अब जो ये लोन इलेक्ट्रॉन्स है ये अपना इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, एच पॉजिटिव को दे देते हैं। एच पॉजिटिव को क्यों देते हैं? Because this H positive is deficient of electrons, it is deficient of electrons. और यहाँ पे बेटा एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। जब एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन वाला इलेक्ट्रॉन्स को हम कहते हैं, we term them as donor atom. हम क्या कहते हैं? Donor atom. जब डोनर एटम एक्सेप्टर एटम को इलेक्ट्रॉन्स देता है, रिपीट कर रहा हूं, जब डोनर एटम एक्सेप्टर एटम को इलेक्ट्रॉन्स देता है, हम कहते हैं वहां पे एक बॉन्ड फॉर्म होता है। उस बॉन्ड का नाम होता है मेरे प्यारे बच्चों, this bond is called as coordinate bond. That bond is called as coordinate bond. Coordinate bond किस किस के बीच में बनता है? Between the ex donor atom, between the donor atom and the acceptor atom. याद रखना ये बात, जो डोनर एटम था उसके पास एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उसको एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। जो एक्सेप्टर एटम होता है वो डेफिशिएंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है। आपको जान के बड़ी खुशी होगी, बड़ी क्लासेस में इलेवेंथ ट्वेल्थ में एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को हम कहते हैं न्यूक्लियोफाइल। जिसके पास हो उसको न्यूक्लियोफाइल बोलते हैं, जिसके पास कम हो उसको हम इलेक्ट्रोफाइल बोलते हैं। ठीक है ना। आप अनमोल सर की क्लासेस लगाओ, उसमें सब कुछ बताया गया है। प्लस प्लस टू अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड है कि मुझे मेडिकल पढ़ना है, मुझे नॉन मेडिकल पढ़ना है, मुझे इंजीनियरिंग करना है, मुझे आर्मी ऑफिसर बनना है, मुझे एयरफोर्स ऑफिसर बनना है, मुझे बीएससी करना है, मुझे अब्रॉड जाना है, उन बच्चों के लिए डोनर एटम क्या होता है? एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इसको हम न्यूक्लियोफाइल बोलते हैं। एक्सेप्टर एटम होता है, इसको हम डेफिशिएंट इलेक्ट्रॉन्स होता है, ये इलेक्ट्रोफाइल होता है। जब इन दोनों बंदों के बीच में एक बॉन्ड बनता है उसको हम कहते हैं coordinate bond. So coordinate bond, donor atom, acceptor atom. ये भाई डोनर एटम हो गया, ये एक्सेप्टर एटम हो गया। वो डोनर क्यों हुआ? उसमें एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। वो एक्सेप्टर क्यों हुआ? क्योंकि उसके पास इलेक्ट्रॉन्स की कमी है। अगर आपको ये समझ आता है तो कॉपी में नोट कीजिए।
बहुत जबरदस्त। आइए मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, तो इसमें हमने क्या पढ़ा, Acids कौन कौन से हैं, एसिड होता क्या है, एसिड डिसोसिएट क्या करता है, और हाइड्रोनियम आयन के बारे में पढ़ लिया। अब थोड़ा Acids के बारे और पढ़ते हैं मेरे प्यारे बच्चों। जो Acids होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, these are the compounds which dissociate and give hydrogen और hydronium ion when dissolved in water. अब Acids जो होते हैं बेटा, इनके बारे में थोड़ी और चीजें पढ़ते हैं। They are sour in taste, खट्टे होते हैं। जैसे संतरा है, ऑरेंज, ऑरेंज खट्टा है क्योंकि उसके अंदर सिट्रिक एसिड होता है। और टोमेटो है खट्टा है, उसके अंदर एसिड होता है। आम पापड़ है खट्टा है, उसमें एसिड होता है। नींबू है खट्टा है, एसिड होता है। आम पापड़ है, इसे सब सारे ही टेस्ट होते हैं ये हमेशा। अगर Acids की आप क्लासिफिकेशन करो तो Acids की क्लासिफिकेशन बहुत लंबी है। अगर आप Acids की मेरे साथ क्लासिफिकेशन करेंगे तो बहुत लंबी क्लासिफिकेशन करेंगे, क्योंकि मैं तो हर पॉइंट कवर करूं। Acids की पहली क्लासिफिकेशन करिए based on their basicity. Second classification पढ़िए बेस्ड ऑन देयर सोर्स, कहां से पाए जाते हैं। थर्ड क्लासिफिकेशन कीजिए, थर्ड आपको क्लासिफिकेशन पढ़नी पड़ेगी बेस्ड ऑन देयर कंसंट्रेशन, कि कैसे है, स्ट्रॉन्ग है कि वीक है। पहले हम तीन की करते हैं, फिर देखते हैं कुछ और। बेटा जब हम बेसिसिटी पढ़ते हैं पहले तो हमें पता होना चाहिए बेसिसिटी ऑफ एन एसिड क्या होता है। बेटा देखो, एक होता है बेसिसिटी ऑफ एन एसिड, एक होता है बेसिसिटी ऑफ एन एसिड, और एक मेरे प्यारे बच्चों होता है एसिडिटी ऑफ अ बेस। ये दो अलग अलग टर्म्स हैं बेटा। बेसिसिटी ऑफ एन एसिड क्या होता है? It is defined as the number of H positive or H3 positive ions released per molecule of an acid, released per molecule of an acid.
इसका ये मतलब है, इसका अगर मैं मतलब समझाऊं और थोड़ा बारीकी में तो आप इस, इस तरह समझ सकते हैं। अभी हमने पीछे किया, मान लीजिए एग्जाम्पल देके समझाता हूं। एच सी एल, इसने डिसोसिएट किया, क्या दिया? H positive plus C L negative. H two S O four ने डिसोसिएट किया, क्या दिया? Two H positive plus S O minus two four. H three P O three ने डिसोसिएट किया, क्या दिया? Two H positive plus H P O minus one three. H three P O four ने डिसोसिएट किया, क्या दिया? Three H positive plus P O minus three four. C H three C O O H ने डिसोसिएट किया, क्या दिया? C H three C O O negative plus H positive. बात समझ पा रहे हो? अब ये चीज इसमें आती है, बेसिसिटी होती है कितने आयंस मिल रहे हैं एच पॉजिटिव। इसमें एक मिला, दो मिले, दो मिले, तीन मिले और भाई एक मिला। सो यही काम इधर लिखेंगे बेसिसिटी में। तो इसमें पहला एसिड आएगा मोनोबेसिक Acids. मोनोबेसिक Acids मेरे प्यारे बच्चों। दूसरा एसिड कौन सा आता है? डाइबेसिक Acids. तीसरा मैं लिख सकता हूं ट्राई बेसिक Acids. मेरे प्यारे बच्चों पॉलीबेसिक भी होगा बट हमारे सिलेबस में तीन बहुत हैं, monobasic, dibasic and tribasic. Monobasic के एग्जांपल दिया H C L, H C L. Monobasic का एग्जांपल दिया C H three C O O H etcetera. ठीक है, जिनमें एक एच पॉजिटिव निकला उनको मैं मोनोबेसिक एसिड बोलूंगा। डाइबेसिक एसिड का एग्जाम्पल हमने लिया सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड। आप इसमें कार्बोनिक एसिड भी ले सकते हैं, आप इसमें फॉस्फोरस एसिड भी ले सकते हैं। ट्राइबेसिक एसिड में आपने लिया फॉस्फोरिक एसिड। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, ये बेसिसिटी होती है। तो what is basicity? It is defined as the number of H positive और H3O positive ions which are released when they are dissolved in water or when they are dissociated. हमने प्रूव किया HCl एसिड की, सल्फ्यूरिक एसिड की की बेटा, हमने फॉस्फोरस एसिड की की, फॉस्फोरिक की की और हमने एसिटिक एसिड की की। इसको हम लिखते हैं मोनोबेसिक, डाइबेसिक एंड ट्राइबेसिक। यहाँ तक कोई भी डाउट है तो मुझे बताइए, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मुझे बताना। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, अगला करना है बेस्ड ऑन दिस सोर्स। अब दो तरह के एसिड मिलते हैं हमें, हमें जो एसिड मिलते हैं बड़े तरह के होते हैं, हमें वो ध्यान से देखने हैं मेरे प्यारे बच्चों। आइए क्या कहता है मेरे प्यारे बच्चों Acids की क्लासिफिकेशन में, सोर्स में कहता है एक वो मिलते हैं हमें नेचुरल सोर्स से और एक हम बनाते हैं मैन मेड सोर्स से।
नेचुरल सोर्स का मतलब हो गया जैसे कि जो हमें नेचर से मिलते हैं, फाउंड इन नेचर। अब क्योंकि ये नेचर में पाए जाते हैं इसलिए हम इनको ऑर्गेनिक Acids भी बोल दें, हम इनको ऑर्गेनिक Acids भी बोलते हैं। जैसे कि एग्जांपल देता हूं, आपके पास ये एसिड है, एथेनोइक एसिड, यस और नो। आपके पास फॉर्मिक एसिड है, यस और नो, यस। आपके पास ऑक्सैलिक एसिड है, यस। आपके पास सिट्रिक एसिड है। ये सारे वो Acids होते हैं, याद रखिए, जो क्या होते हैं, ऑर्गेनिक Acids होते हैं। ऑर्गेनिक Acids की एक बड़ी खास बात है, इन Acids की बड़ी एक खास बात है, ये Acids सारे के सारे वीक एसिड होते हैं। These acids are weak acids and sometimes they are edible also. Organic acids are sometimes edible also, खाए जाते हैं। जैसे कि ऑक्सैलिक एसिड हम खाते हैं, सिट्रिक एसिड नींबू में खाते हैं। मैन मेड सोर्स, इसका मतलब क्या हो गया बेटा? इसका मतलब हो गया मैन मेड सोर्स का मतलब हो गया, पहली बात इन एसिड को हम कहते हैं मिनरल Acids, और ये इंसानों के द्वारा बनाए जाते हैं। They are found in minerals, इनको मिनरल्स में मिलता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि सल्फ्यूरिक एसिड, जैसे कि नाइट्रिक एसिड, जैसे कि फॉस्फोरिक एसिड, जैसे कि कार्बोनिक एसिड। राइट है सारी क्लास, बिल्कुल राइट है। बट इन Acids के लिए खास बात है, ये सारे के सारे जो Acids होते हैं ये मिनरल Acids, ये सारे के सारे जो Acids होते हैं दे आर स्ट्रॉन्ग Acids, इनको हम कहते हैं they are strong acids. Strong acids होते हैं, इतने स्ट्रॉन्ग होते हैं अगर हमारी बॉडी पे गिर जाए तो क्या होगा, यहाँ पे हमारी बॉडी की स्किन निकल जाएगी, ब्लिस्टर्स हो जाएंगे, छाले बढ़ जाएंगे, ठीक है। बट इनमें एक्सेप्शन है, ये एक्सेप्शन है मेरे प्यारे बच्चों, this is an exception. Exception क्या है सर इसकी? एक्सेप्शन ये है मेरे प्यारे बच्चों, मैं इसको यहाँ पे मेंशन करूंगा एक्सेप्शन को। एक्सेप्शन ये है इस एसिड की कि जो कार्बोनिक एसिड है मेरे प्यारे बच्चों, जो कार्बोनिक एसिड है उसकी एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन का तो क्या है, जो कार्बोनिक एसिड है मेरे प्यारे बच्चों वो आपको याद रखना है, एक वीक मिनरल एसिड है, it is a weak mineral acid. Acid mineral है बट ये अकेला ऐसा मिनरल एसिड है जो वीक है, तभी हम पी पाते हैं, हम कोक में पीते हैं, हम, आ, फ्रूट बियर में पीते हैं, हम लोग, आ, को-, कोल्ड ड्रिंक्स में पी लेते हैं, जैसे बताया जूसेस में पीते हैं, सोडा भी होता ही है एसिड। तो दो तरह के सोर्स पड़े, पहला नेचुरल सोर्स, दूसरा मैनमेड सोर्स। जो नेचुरल सोर्स है उसको मैं ऑर्गेनिक एसिड बोलता हूँ। ऑर्गेनिक एसिड का मतलब क्या हुआ, वो मुझे नेचर में पाए जाते हैं, जैसे मेथनोइक एसिड है पत्तों में पाया जाता है कई बार, एथनोइक एसिड है ग्रेप्स में पाया जाता है, विनेगर में पाया जाता है, ऑक्सैलिक एसिड है, सिट्रिक एसिड है, ये सारे ऑर्गेनिक एसिड्स हैं। बड़े वीक एसिड्स हम खाते भी हैं जैसे मैंने बताया। Second type of acid is mineral acids. Minerals में पाए जाते हैं, मैनमेड है, सल्फ्यूरिक है, किंग ऑफ केमिकल्स है, नाइट्रिक है, फॉस्फोरिक है, कार्बोनिक एसिड होता है, बट कार्बोनिक एसिड बहुत वीक है, बाकी सारे बहुत स्ट्रॉन्ग है। अब आ गया बेस्ड ऑन द कंसंट्रेशन। अब जब मैं कंसंट्रेशन की बात करता हूँ, इसका मतलब क्या होता है, दो तरह के एसिड्स होते हैं। एक होते हैं मेरे प्यारे बच्चों हमारे पास कॉन्सेंट्रेटेड Acids, एक होते हैं हमारे पास कॉन्सेंट्रेटेड Acids, और एक हमारे पास होते हैं बेटा डाइल्यूट Acids. ठीक है, कॉन्सेंट्रेटेड Acids का मतलब क्या होता है? कॉन्सेंट्रेटेड Acids का मतलब होता है जिनमें, आपने बात समझनी है, जिनमें एसिड की मात्रा ज्यादा हो और पानी की मात्रा कम हो। डाइल्यूट Acids क्या होते हैं? जिनमें एसिड की मात्रा कम हो और पानी की मात्रा बहुत ज्यादा हो। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे हमने एग्जाम्पल लिखा है यहाँ पे, आप लिख सकते हो कॉन्सेंट्रेटेड HCl। अब जब मैं यहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड HCl मेंशन करूंगा मेरे प्यारे बच्चों, आपने बात समझनी है, इसका मतलब क्या है, इसमें HCl का कंटेंट बहुत ज़्यादा है, पानी का कंटेंट बहुत कम है। जब मैं यहाँ डाइल्यूट Acids की बात करता हूँ, अगर मैंने यहाँ एग्जाम्पल दे दिया डाइल्यूट HCl, इसका मतलब क्या हो गया यहाँ पे, इसमें HCl का मात्रा बहुत कम है और पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा है। ये आपको बात सीखनी है, अच्छे से समझनी है। तो मैंने तीन बेसिस पे Acids को क्लासिफाई किया। मुझे सारे बच्चे कमेंट सेक्शन बताते रहो, मुझे बहुत सारे बच्चों ने कमेंट सेक्शन भी कर रहे हैं, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ऐसे ही काम करना है आपने मेरे साथ। मुझे इतने बढ़िया बढ़िया बच्चे मैसेज दे रहे हैं, ऐसे करोगे तो हमारी ज़िंदगी में बहुत अच्छा मजा आएगा। ठीक है, चलिए करते हैं बेटा।
तो तीन तरह के Acids होते हैं, पहले होते हैं based on their basicity, second होते हैं बेस्ड ऑन their मेरे प्यारे बच्चे सोर्स, थर्ड होते हैं बेस्ड ऑन द कंसंट्रेशन। जब मैं बेसिसिटी की बात करूं, मतलब बेसिसिटी का मतलब होता है वो Acids की वो प्रॉपर्टी जिससे पता लगता है वो कितने हाइड्रोजन आयन से कितने हाइड्रोनियम आयन डिसोसिएट करते हैं। अगर वो एक हाइड्रोजन आयन या एक हाइड्रोनियम आयन डिसोसिएट करे, इसका मतलब वो मोनोबेसिक एसिड है। फॉर एग्जांपल मैंने दिया एच सी एल हम एसिडिक एसिड। अगर वो दो डिसोसिएट करे, इसका मतलब वो कौन से एसिड होते हैं, डाइबेसिक एसिड। जैसे कि मेरे पास सल्फ्यूरिक एसिड, मैं प्रूफ भी करके दिया, मेरे पास कार्बोनिक एसिड, मेरे पास फॉस्फोरस एसिड, ठीक है। और अगर वो तीन करें उनको ट्राइबेसिक एसिड कहते हैं, जैसे कि फॉस्फोरिक एसिड कहते हैं। अगर मन में कभी डाउट आ जाए, अगर मन में कभी डाउट आए, जो बड़ा संभावना है, बड़ा इंपॉर्टेंट आ सकता है, इसको याद रखना है। इस एसिड का नाम है फॉस्फोरस एसिड और इस एसिड का नाम है मेरे प्यारे बच्चों फॉस्फोरिक एसिड। ये बात आपको समझनी है, ठीक है। Phosphorus acid, phosphoric acid, phosphorus dibasic है, फॉस्फोरिक ट्राइबेसिक है। फिर हमने पढ़ा based on the source, natural source और मैनमेड सोर्स। नेचुरल में जो हमें नेचर से मिलते हैं, ऑर्गेनिक एसिड खा सकते हैं, बड़े कमजोर होते हैं। मैनमेड बड़े स्ट्रांग होते हैं, इनको मिनरल Acids कहते हैं। और इनमें एक एक्सेप्शन है कार्बोनिक एसिड, जो कि एक कमजोर है। और तीसरा कंसंट्रेशन, अगर एसिड की मात्रा बहुत ज्यादा है तो कॉन्सेंट्रेट एसिड कहते हैं, क्योंकि इसमें पानी की मात्रा बहुत कम है। अगर उसमें पानी की मात्रा कम है, ज्यादा है और एसिड की मात्रा कम है, उसे हम डाइल्यूट एसिड कहते हैं। Give me a thumbs up if you understand this topic जबरदस्त तरीके से, वेरी नाइस। ठीक है जी, नोट हो गया जबरदस्त तरीके से, जबरदस्त तरीके से, जबरदस्त, बहुत बढ़िया। तो सर ये एसिड की क्लासिफिकेशन होगी। अब सर आपके पास और क्या बताने के लिए, बड़ा कुछ है भाई आपको बताने के लिए। अब हम पढ़ते हैं Acids की थोड़ी केमिकल प्रॉपर्टीज। आ जाइए, केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ Acids, हम पढ़ेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ Acids. बड़ा जबरदस्त टॉपिक है ये, है ना। आइए पढ़ते हैं। जो Acids होते हैं, जैसे मैं बता चुका हूं बेटा, फिजिकल प्रॉपर्टी में क्या होता है, कोरोसिव होते हैं, मतलब जहां पे रखो उन, वो अगर हमारे शरीर पे डल जाए तो इसको आ, करो, मतलब ब्लिस्टर्स करते हैं, स्किन उड़ा देते, तभी तो अब देखो पिक्चर्स में और कहीं रियल लाइफ जगहों पे भी आ, कुछ एसिड विक्टिम्स होते हैं, उनके फेस के ऊपर डल जाता है, कुछ लोग डाल देते हैं, इतने बदतमीज दुनिया में भगवान ने राक्षस पैदा किए हैं, वो डल जाते हैं, है ना। अगर आपको ऐसा कुछ हो तो आपने ध्यान रखना अपने आसपास अपने सभी भाइयों और बहनों का कि हमारी सोसाइटी बहुत अच्छी है, हम हिंदुस्तानी हैं, हमारे ऐसे ऐसे काम नहीं होने चाहिए। You are responsible, I am responsible, we are the youth of the country, we have to prevent this, ठीक है। तो Acids की बहुत अच्छा, आपने बता रहा था खट्टा होता है, ये सारी प्रॉपर्टीज है इसकी। अब हम करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज। केमिकल प्रॉपर्टी में पहले पढ़ते हैं Reaction of metals with dilute acid, पहली प्रॉपर्टी पढ़ेंगे। सेकंड प्रॉपर्टी पढ़ेंगे reaction of metal oxides with dilute acid. तीसरी प्रॉपर्टी पढ़ेंगे रिएक्शन ऑफ मेटल कार्बोनेट्स और बाइकार्बोनेट्स विद डाइल्यूट एसिड। ये तीन प्रॉपर्टीज हमने पढ़नी है आज। ज़्यादा प्रॉपर्टीज हमें पहले हम तीन तीन करके पढ़ेंगे। पहली प्रॉपर्टी हमने कौन सी पढ़ी? Reaction of metals with dilute acid, किताब में है, सिंपल है, एनसीईआरटी में। Reaction of the metal oxide with acid किताब में नहीं है, हम पढ़ेंगे। मेटल कार्बोनेट्स बाइकार्बोनेट्स किताब में है, ठीक है। चलिए आइए एक्टिविटीज भी इनके ऊपर आइए मेरे प्यार। मेटल्स, अगर आपने कोई एक मेटल लिया, उसके साथ डाइल्यूट एसिड लिया, वो हमेशा के लिए सॉल्ट निकालेगा प्लस हाइड्रोजन गैस निकालेगा। जब मैं ये इक्वेशन लिखता हूँ इसमें दो क्लॉज है। पहला clause, the metal should be more reactive than hydrogen in its reactivity series. Metal should be more reactive than hydrogen. It is the metal hydrogen से ऊपर होना चाहिए। Second, second clause, hydrogen gas when brought near a burning splinter, it burns with the pop sound. पटाखा मारता है, ठीक है। अब इन इक्वेशंस कर लेते हैं बेटा, सिंपल सी इक्वेशंस है। जैसे कि सर आप ले लीजिए zinc plus H C L dilute क्या देगा? Zinc chloride plus hydrogen gas. Magnesium ले लीजिए सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, बट लेना डाइल्यूट है। Magnesium sulphate plus hydrogen gas. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, एल्यूमिनियम ले लीजिए plus H C L, dilute balancing करते रहना, A L C L three, तो यहाँ सिक्स आ जाएगा बैलेंसिंग में भी, प्लस हाइड्रोजन गैस। ये आपको बातें समझनी है। सो पहली प्रॉपर्टी क्या पढ़ी हमने मेरे प्यारे बच्चों? हमने पहली प्रॉपर्टी क्या पढ़ी मेरे बच्चों ने कमेंट्स मुझे बताया बहुत बढ़िया, कि जब भी हम मेटल्स को एसिड से रिएक्ट करते हैं क्या मिलता है? सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस मिलती है। ये बात आपको समझनी है। करेक्ट है सारी क्लास? प्रॉमिस? चलो जबरदस्त, नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं। ठीक है भाई, लग गया पहली प्रॉपर्टी। अब सेकंड प्रॉपर्टी है, जब मेटल ऑक्साइड एसिड से रिएक्ट करते हैं तो क्या करेंगे भाई लोग हम यहाँ पे? जब मेटल ऑक्साइड एसिड रिएक्ट करेंगे बेटा क्या करेंगे आपको देखना है। जब भी मेटल ऑक्साइड एसिड से रिएक्ट करेगा, एसिड से रिएक्ट करेगा बेटा तो क्या बनेगा देखना पड़ेगा। बेटा जो मेटल ऑक्साइड होती है आपको याद रखना है, metal oxide is always and always basic in nature. Metal oxide is basic in nature. मैं नहीं कह रहा सारी मेटल ऑक्साइड बेसिक होती है भाई, कुछ मेटल ऑक्साइड बेसिक होती हैं, कुछ मेटल ऑक्साइड एम्फोटेरिक होती है। हम आगे बढ़ेंगे, वो अभी मैं पढ़ाऊंगा एम्फोटेरिक क्या होता है। दोगलापन होता है, असली ग्रोवर वही सब होते हैं, दोनों का हम करते हैं, एसिडिक भी बेसिक भी पढ़ते हैं, बट ना काफ़ी ऑक्साइड्स मेटल ऑक्साइड्स बेसिक होती हैं। जब बेसिक ऑक्साइड एसिड से रिएक्ट करती है तो वहाँ पे हमेशा सॉल्ट प्लस वाटर बनता है। क्या बनता है? Salt plus water. और इसका मतलब हुआ जब भी हम ये भी आगे बढ़ेंगे, एक बेस और सॉल्ट एसिड रिएक्ट करता है, बेस और एसिड तो सॉल्ट और वाटर निकलता है। इस रिएक्शन कहते हैं न्यूट्रलाइजेशन, ये भी बढ़ेगी आज। तो हम इसका अगर एग्जाम्पल्स की बात करूँ मैं इसकी बेटा, बेसिक ऑक्साइड में आप सोडियम ऑक्साइड ले सकते हो, आपने एच सी एल से रिएक्ट करवाया, डाइल्यूट है तो बेटा क्या बन गया, two N A C L plus H two O. आपने मैग्नीशियम ऑक्साइड से रिएक्ट करवाया सल्फ्यूरिक एसिड डाइल्यूट, तो क्या बन गया बेटा, मैग्नीशियम सल्फेट बन गया प्लस एच टू ओ। आपने मैग्नीशियम ऑक्साइड के साथ एच सी एल करवा दिया मेरे प्यारे बच्चों, again dilute. Then you need the balancing part, magnesium chloride plus H two.
ठीक है, अब सर मुझे बताओ मेटल ऑक्साइड्स किस तरह की होती है? बेटा वो भी आपको सीखना पड़ेगा, उससे पहले मैं आपको ये पढ़ा देता हूँ। मेटल कार्बोनेट्स, मेटल कार्बोनेट्स में क्या होता है, ये मेटल कार्बोनेट होता क्या है, यू कैन टेक एम की वैलेंसी प्लस एन है और कार्बोनेट की valency C O minus two three होता है। एक कार्बोनेट है। जो बाई कार्बोनेट होता है मेरे प्यारे बच्चों, वो आपको ध्यान से देखना है। बाई कार्बोनेट होता है H C O minus one three, carbonate होता है C O minus two three, bicarbonate H C O minus one three होती है इसकी वैलेंसी। अगर आप इसका रिएक्शन बनाएंगे तो बेटा ये हो गया N A two C O three metal carbonate. तो इसी तरह आपने ऐसे जैसे मैंने बनाया वहाँ पे सोडियम कार्बोनेट, तो यहाँ पे लिख लेता हूँ, थोड़ा जगह ज़्यादा है मेरे पास, सोडियम कार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, मैग्नीशियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, मैं बता चुका हूँ पीछे ना। तो अब हम इनके साथ रिएक्शंस करवाते हैं बेटा इनका। आपके इस तरह में डाला डाइल्यूट एच सी एल, मैंने यहाँ पे भी डाला डाइल्यूट एच सी एल। आप देखेंगे प्रोडक्ट सेम बन रहे हैं बट बैलेंसिंग में फर्क पड़ जाएगा। प्लस एच सी एल डाइल्यूट, अब यहाँ पे क्या आएगा, two N A C L plus water plus carbon dioxide. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे क्या बनेगा, N A C L plus water plus carbon dioxide, यहाँ पे magnesium chloride plus water plus carbon dioxide, यहाँ पे भी magnesium chloride plus water plus carbon dioxide. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, बात ये समझनी है यहाँ पे, you have to remember this कि जब भी आपका कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट रिएक्ट करेगा, salt plus water plus carbon dioxide gas निकलती है, and this carbon dioxide gas evolves with, ये जब बाहर निकलती है, it evolves with a brisk effervescence. It evolves with a brisk effervescence, मतलब थोड़े थोड़े धुएं से निकलती है गैस बाहर। जब ये गैस बाहर निकलेगी थोड़ा धुआं होगा। Also it can extinguish It can extinguish the burning candle. ये चलती हुई मोमबत्ती को भी बुझा देती है। ठीक है, तो हमने क्या सीखा आपको याद रखना है। हमने अभी सीखा क्या, तीन तरह के रिएक्शन सीखे। पहला, अगर मेरे पास मेटल रिएक्ट करता है डाइल्यूट एसिड के साथ तो क्या मिलेगा उसको? सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस। इस हाइड्रोजन गैस की प्रॉपर्टी पढ़ ली, it burns with a popping sound. अगर मेटल ऑक्साइड करता है डाइल्यूट एसिड के साथ, then it burns with salt plus water, because the metal oxides are generally basic in nature. Generally, अगर आपके पास मेटल कार्बोनेट है, मेटल कार्बोनेट या फिर मेटल कार बाइकार्बोनेट, तो क्या होगा जब इसको डाइल्यूट एसिड में डाला? It give you salt, water and carbonate, carbon dioxide. अब हमने इनके अंदर तो कुछ बातें पढ़नी है। पहली बात सीख ली है, ये पूरा सीख लिया, ये पूरा सीख लिया। सर इसके में कुछ दो तीन बातें इंपॉर्टेंट रहती हैं मेरी, सिखाइए सर मुझे क्या रहती है। पहले हमने सीखना है जो मेटल ऑक्साइड्स होती है, जो मेटल ऑक्साइड्स होती है दे आर जनरली बेसिक। ये जनरली बेसिक होती है। That means that is all the metal oxides are not basic. Some of them also show, also show amphoteric character. है ये क्या होता है सर? एम्फोटेरिक कैरेक्टर। बताता हूँ क्या होता है ये एम्फोटेरिक कैरेक्टर में दिखाते हैं, बताता हूँ क्या होता है भाई। एग्जाम्पल को देने के लिए थोड़ा मैं एक्सप्लेन करूंगा। आपको मिलती है एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स। एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स का मतलब हुआ विच शो, क्या शो करते हैं? जो एसिडिक और बेसिक कैरेक्टर दोनों शो करते हैं, ड्यूअल कैरेक्टर शो करते हैं, दोगलापन करते हैं, which show both acidic as well as basic character, which show both acidic as well as basic character. मेरे प्यारे बच्चों, ये सिर्फ एसिडिक पे नहीं रहते, ये एसिडिक और बेसिक पे दोनों रहते हैं। सर इसके एग्जाम्पल दे सकते बहुत सारे अनगिनत, बट मैं अभी आज आपके क्लास में दो एग्जाम्पल दूंगा। एक एग्जाम्पल होता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड, एक एग्जाम्पल दूंगा जिंक ऑक्साइड का। जब हम एल्यूमिनियम ऑक्साइड में डालते हैं acid, now this is an acid, so this will show the basic character, this will show its basic character. And ये हमने इक्वेशन पीछे की है, ये एल्यूमिनियम क्लोराइड प्लस वाटर निकालेगा, सिक्स एच से निकालेगा, राइट राइट सर, ठीक है जी, करेक्ट है सारी क्लास, सही हो गया, करेक्ट है सारी क्लास मेरे प्यारे बच्चों, करेक्ट है सर। ये बनेगा आपका। जब भी आपने यहाँ पे थोड़ा सा मैं ठीक कर दूँ या एच सी आता है, क्योंकि पानी तो है नहीं एसिड। अगर एल्यूमिनियम ऑक्साइड को मैं बेस से रिएक्ट करूँ, मान लीजिए बेस मैंने किया सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये एक बेस है, इसमें ये शो करेगा अपना एसिडिक कैरेक्टर। ओ मतलब जैसा इसको आदमी मिला इसने वैसा ही रिएक्शन कर दिया। जब मिला तो क्या बनेगा? अरे सोडियम एल्यूमिनेट। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, ये पहला एग्जाम्पल। एग्जाम्पल नंबर टू मैं करवाऊंगा अब आपको। ये एग्जाम्पल नंबर वन था, अब एग्जाम्पल नंबर टू करेंगे बेटा जिंक ऑक्साइड का। Zinc chloride plus H two O. Now zinc oxide मान लीजिए प्लस एक बेस करवाना है, सोडियम हाइड्रोक्साइड करवा दीजिए। अब ये बेस है तो ये एसिडिक करेक्टर शो करेगा, वो एसिड है वो बेसिक करेगा। तो ये डाला हमने, क्या बनेगा? Sodium zincate plus water.
This is sodium zincate plus what. लगा सारी क्लास को समझ। तो ये एसिड था तो ये बेसिक करेक्टर दिखा रहा था, ये बेस था, ये एसिडिक करेक्टर दिखा रहा था सोडियम जिंकेट। तो मेटल ऑक्साइड्स बेसिक भी होती है और एसिडिक भी, आज मैंने प्रूव कर दिया, मतलब they are amphoteric in character. लग गया समझ सारे क्लास को। सर एक बात और समझ लिया हमें न्यूट्रलाइजेशन, वो मैं चाहूंगा आपको मैं बेसिक बेसिस के बाद समझाऊं, ठीक है। पहले हम एसिड्स की पूरी प्रॉपर्टी पढ़ लेते हैं। एक एसिड की प्रॉपर्टी आएगी आपके पास, reaction of metal sulphides with acid, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। और पढ़ते पढ़ते चलो साथ ही पढ़ लेते हैं हम न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, ठीक है जी, ये पढ़ लेते हैं। तो ये दोनों हमने करते हैं। पहले मेटल सल्फाइड्स क्या होता है हमें वो सीखना पड़ेगा, विशाल से सिखाएंगे मेटल सल्फाइड, मैं आपको हर चीज़ सिखाऊंगा। मेटल सल्फाइड्स मान लीजिए एम की वैलेंसी प्लस एन है, sulphite is S O minus two three, this is sulphite. ये क्या होता है, सल्फाइड होता है, ठीक है। तो हम इसकी करते हैं, मान लीजिए मेरे पास सोडियम सल्फाइड है, मेरे पास मैग्नीशियम सल्फाइड है, इन दोनों को ले लेते हैं ना, magnesium sulphide and sodium sulphite. देखो जब वैलेंसी सीखनी है तो दो तीन बातें सीख लो, मैं सिखाता हूँ आपको पहले साइड पे रफ में। ये होता है भाई सल्फेट, ये केमिकल रिएक्शंस का या नाइन्थ में लैंग्वेज ऑफ केमिस्ट्री। ये होता है सल्फाइड, ये होता है सल्फाइड। ये कौन है, सल्फेट। ये कौन है, सल्फाइड। और ये कौन है, सल्फाइड। ये बात आपको समझनी है। सल्फेट, सल्फाइड, सल्फाइड, मंजूर है, डन है। चलिए ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, plus H C L again dilute, magnesium chloride plus H two O plus sulphur dioxide. मंजूर है मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, ठीक है जी। This is sodium, this is sodium sulphide, This is magnesium sulfide. Now what is the test for the this gas? This gas का एक टेस्ट होता है सल्फर डाइऑक्साइड का। It has a very egg rotten smell. इसकी जो स्मेल होती है it is egg rotten smell. ये बात समझ ली आपको। अब आगे neutralization reaction. In this reaction you should have an acid, you should have a base, and it always gives you salt plus water. In the neutralization reaction, whenever an acid and a base reacts, it gives you salt plus water. And let me tell you, my friends, this reaction is an exothermic reaction. ये हीट का साइन होता है। It shows the heat is being evolved. अगर हीट निकल रही है, इसका मतलब हो गया ये रिएक्शन एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। It is an exothermic reaction. ठीक है, इसको मैं थोड़ा डिटेल में समझाना चाहूंगा क्योंकि मुझे पता है आप में से बहुत सारे बच्चों ने इस देश के डॉक्टर इंजीनियर बनना है, तो मेरा फर्ज है आपको हर बात समझाने का as a tutor, as a mentor. जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर बताता हूँ आपको, आपके पास एक एसिड है, मान लीजिए एच सी एल है, आपके पास एक बेस है, मान लीजिए मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है, तो मैग्नीशियम क्लोराइड प्लस वाटर, तो ये टू लग गया यहाँ पे। ठीक है, बैलेंसिंग आप कर लेना बाद में, जैसे बैलेंसिंग होगी आप वो कर सकते हो, सेमी हाँ कर लोगे। मान लीजिए आपके पास कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, सल्फ्यूरिक एसिड है, तो calcium sulphate plus H two O. बात समझ पा रहे हो? आपके पास सोडियम हाइड्रोक्साइड है प्लस एच सी एल, तो N A C L plus H two O. अगर कहने मैं बैलेंसिंग कर सकता हूँ आपके लिए, कोई मेरे लिए समस्या नहीं है। अब ये सारे रिएक्शंस में हीट निकलेगी, ये हीट है। This is the sign to show that the heat is being evolved. That the heat is being evolved out. इसका ये मतलब होता है हीट बाहर निकल रही है। मैं इसमें कुछ और भी ऐड करना चाहूँगा। मान लीजिए न्यूट्रलाइजेशन में आपके पास आता है strong acid plus strong base. अब स्ट्रॉन्ग कैसे लोगों ने बताया, स्ट्रॉन्ग बेस क्या होते हैं? जो बहुत सारे आयंस फर्निश करते हैं। एक होता है स्ट्रॉन्ग एसिड, और अगर उसमें वीक बेस हो जाए, एक होगा अगर स्ट्रॉन्ग, अगर वीक एसिड हो और स्ट्रॉन्ग बेस निकले। ये तीन केसेस पढ़ते हैं। इसमें बेटा न्यूट्रल सॉल्ट निकलता है। कौन सा सॉल्ट निकलता है? न्यूट्रल सॉल्ट प्लस वाटर। इस सॉल्ट में जो हीट इवॉल्व होती है, जो हीट निकलती है, क्योंकि इवॉल्व हो रही है तो माइनस से रिप्रेजेंट करते हैं, वो होती है minus fifty seven point three kilojoules per mole. ये वैल्यू इस इसमें क्योंकि एसिड स्ट्रॉन्ग है तो सॉल्ट भी एसिडिक निकलता है। Acidic salt plus water, acidic salt plus water. Example देता हूं, इसमें हीट कितनी निकलती है? इन दोनों में जो हीट निकलती है it is always less than minus fifty seven point three kilo joules per. ये बात आपको समझनी है। इसमें क्योंकि बेस स्ट्रॉन्ग है तो कौन सा सॉल्ट निकलता है? बेसिक सॉल्ट प्लस वाटर। लगा समझ? तो अगर न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, रिएक्शन क्या है, मुझे बच्चे मैसेजेस कर रहे हैं, मुझे बहुत बच्चे बच्चे क्या मैसेज कर रहे हैं, कहते हैं विशाल सर ये बहुत अच्छा लग रहा है, हमारी किताबों में हमने कभी नहीं पढ़ा और ऐसे पढ़ के हमें लग रहा है आज हम एक अच्छी पहली बार एसिड बेस पढ़ रहे हैं तीन चार महीनों में। तो यार ये तो मुझे ऐसा लग गया सत्रह अठारह सालों में पहली बार हुआ कुछ ऐसा है। चलो, तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में हम क्या पढ़ा, एसिड और बेस होता है। जब एसिड और बेस रिएक्ट करता है तो सॉल्ट और वाटर निकलता है, और हमेशा ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक होता है। हमने पीछे पढ़ा this reaction is always exothermic reaction. इसलिए जब मैंने यहाँ पे बेटा क्या लगाया, जब मैंने यहाँ पे यह ये माइनस का साइन लगा। अच्छा मैं आपको एक चीज़ और सिखाता हूँ। अच्छा ये चीज़ सिखाता हूँ, इसको मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को कहते कहते मैंने आगे सिखाया था, अभी सिखा देता हूँ। इसको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहते हैं। इसे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड तो कहते कहते हैं, साथ में स्लेक्ड लाइम कहते कहते हैं। इसे सोडियम हाइड्रोक्साइड तो कहते कहते हैं, साथ में कॉस्टिक सोडा कहते हैं। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, बहुत ज़बरदस्त है, क्लियर है? नोट कर लीजिए वापस में। नोट करने के बाद अब हम टॉपिक पढ़ेंगे हमारा यहाँ पे Acids का नेक्स्ट टॉपिक आता है बेटा पीएच स्केल। हमारे Acids का नेक्स्ट टॉपिक है pH scale. pH scale का पूरा मतलब है power of hydrogen. pH scale का मतलब है power of hydrogen. So pH scale का मतलब जैसे मैंने बताया पावर ऑफ हाइड्रोजन है, पावर ऑफ हाइड्रोजन का स्केल है। बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं चाहूँगा आप थोड़ा मेरे साथ ध्यान से इस टॉपिक पे पढ़ें। इस टॉपिक पे नंबर बन सकते हैं फ्री के 1 2 3 है। चलिए करते हैं, स्टार्ट करें फिर। चलिए, सो पीएच स्केल पावर ऑफ हाइड्रोजन हो गया। ये स्केल करता क्या है? It is use to measure the acidity, the acidic और द बेसिक नेचर। इस स्केल की कुछ रीडिंग ऐसी होती है, एक एंड 0 पे होता है, एक एंड 14 पे होता है और इसका मिडल पॉइंट होता है न्यूट्रल पॉइंट 7। वही बात समझ पा रहे हैं आप लोग सारे? जब एस 0 टू 7 जाता है वैल्यू इंक्रीज करती है, इंक्रीजिंग पीएच से, इंक्रीजिंग पीएच से एसिडिक कैरेक्टर डिक्रीज करता है, बट इंक्रीजिंग पीएच से हमारा बेसिक कैरेक्टर इंक्रीज करता है, हमारा बेसिक कैरेक्टर इंक्रीज करता है। ये बात आपको समझनी है। मतलब क्या हुआ इसका, मैं इसका मतलब समझाता हूँ। मान लीजिए मेरे पास दो सॉल्यूशंस है, सॉल्यूशन ए और सॉल्यूशन बी। सॉल्यूशन बी ए का 4 है और इसका भाई 5 है। बेटा this will be more acidic and this will be less acidic. ये बात आपको समझनी है, ये कम एसिडिक होगा, ये बात आपको समझनी है। मेरे पास मान लीजिए दो सॉल्यूशंस है, एक्स और वाई। एक का पीएच ए नाइन है, एक का पीएच 13 है। Then this will be less basic and this will be more basic. बात समझ पा रहे हो आप सारे? एक बच्चे ने मेरे से पूछा, इनफैक्ट मेरी जिंदगी का मुझे लगता है ये इस चैप्टर का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल उसने मेरे पे छोड़ दिया। कहता सर ए में आपने देखा मोर एसिडिक, इसमें एच पॉजिटिव आयंस हो गए, क्या इसमें ओ एच हो गए? When I write more acidic, it means it is less basic.
This means A has H positive and A has OH negative ions as well. This means more basic also. That means this has more OH negative and it has less H positive, same as over there. When I write less basic, it means it is more acidic as compared to Y. And when I write more basic, it means it is less acidic. इसका यही मतलब नहीं है कि अगर ये बेस है तो एसिड नहीं होगा, इसका मतलब हुआ इसमें more H positive and less OH negative होगा। इसी तरह इसमें मोर OH नेगेटिव होगा और लेस H पॉजिटिव होगा। मेरे प्यारे बच्चों, ये बात आपको समझनी है, अच्छे से समझनी। मैं इसको थोड़ा और आपको डिस्क्राइब करवाना चाहूंगा। मान लीजिए मेरे पास दो एसिड्स हैं या दो सॉल्यूशंस हैं, उनका पीएच की वैल्यू निकालनी है, तो पीएच को निकालने के लिए फॉर्मूला होता है minus of log H positive, minus of log H positive. अगर कंसिडर कर लीजिए एक सॉल्यूशन है, consider a solution having the pH 5, कहना निकालिए find the concentration of H positive ions in its solutions and OH negative ions. मान लीजिए ये वो बच्चे जो आप में से एनटीएसई करना चाहते हैं, हर एक का पेपर नहीं हुआ, जो एनटीएसई करना चाहता है, H पॉजिटिव और OH नेगेटिव के निकालिए। मैंने कहा निकाल देता हूँ भाई, कोई बड़ी बात नहीं है मेरे लिए। तो सिंपल सी बात है, इसका पीएच 5 आ गया। अगर पीएच 5 है तो इसका मतलब हो गया minus of log H positive कितना आ गया 5। टेक एक एंटी लॉग है both sides, taking anti log on both sides, क्या बन गया बेटा, H positive is equals to 10 raised to power minus 5। ये बात आपको समझनी है। सो H positive 10 raised to power minus 5 आ गया। अब बेटा आपको सिखाता हूँ, हर एक को नहीं पता होगा, आपको याद रखना है हमेशा के लिए। बड़ी क्लासेस में आपको सीखोगे, प्लस वन में आयनिक इक्विलिब्रियम में आता है using pH plus pOH is equals to 14 होता है। अब मुझे क्योंकि सर इसको ड्राइव कर दो, मैं इसको ड्राइव भी कर सकता हूँ। मतलब हमारे लिए देखो, हम टीचर्स हैं, हमारे लिए तो कुछ कोई चीज़ मुश्किल नहीं होता। क्या है ये आता कहाँ से है, H और OH का जो सम प्रोडक्ट होता है, याद रख लीजिए हमेशा, अगर आप इसे डेरिवेशन के लिए निकाल दें मेरे लिए, वो हमेशा ten raise to power minus fourteen होता है। बात समझ पा रहे? क्योंकि ten raise to power minus seven ये होता है, ten raise to power minus seven ये होता है, वो ten raise to minus fourteen बन जाता है। अब हम कहते हैं यहाँ पे कि आप लॉग लीजिए, taking log on both sides. जब आप लॉग लेते हैं तो क्या बनता है मेरे प्यारे बच्चों, log of H positive and O H negative. जब आप लॉग लेते हैं तो अब बात समझिए क्या होता है, लॉग में मल्टीप्लाई वाली चीजें प्लस होती हैं, डिवाइड वाली माइनस होती है, तो log of H positive plus log of O H negative is equals to log of ten raised power minus fourteen. तो सब जगह माइनस कर दीजिए, माइनस अपने आप ले लीजिए, log of H positive minus log of O H negative minus log of ten raised power minus fourteen. Minus of log H का फॉर्मूला बताइए सर विशाल सर, आपने बताया minus of log H P H होता है, प्लस ये भी पी ओ एच हो गया, और भैया माइनस माइनस फोर्टीन आ गया, फोर्टीन लॉग टेन आ गया। बेटा याद रख लीजिए लॉग टेन की वैल्यू हमेशा के लिए वन होती है, लॉग टेन की वैल्यू हमेशा वन होती है। यहाँ पर डिराइव कर दिया हमने। तो यहाँ से मैं क्या लिखूंगा, अगर आपका पी एच फाइव है, therefore P H plus P O H is fourteen. बेटा ये फाइव है, ये पी ओ एच कितना आ गया मेरे प्यारे बच्चों, फोर्टीन। देयरफॉर पी ओ एच कितना आ गया, फोर्टीन माइनस फाइव नाइन है। देयरफॉर पी ओ एच कितना आ गया भाई, नौ आ गया। आंसर तो नहीं है, कंसंट्रेशन निकालनी है। Minus of log O H negative नौ है, therefore log O H negative ten raise to power minus nine. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, ये आपकी कॉन्सेंट्रेशन आ गई एच पॉजिटिव की, ये आपकी आ गई ओ एच नेगेटिव की कंसेंट्रेशन। लगे सारी क्लास को समझ? अगर नहीं लगा तो मैं आपको बता दूं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सम, आपको बहुत प्यार से बहुत ज़बरदस्त तरीके से करना है। करना क्या है मैं दोबारा बताता हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे आपको सिखाया पीएच का फॉर्मूला। जब आपने पीएच का फॉर्मूला सीखा तो बेटा क्या करना है, पीएच के फॉर्मूले को सीखने के बाद आपने पीएच का फॉर्मूला तो सीखा, अब पीएच का फॉर्मूला लगा दिया, यहाँ पे लगा दिया formula. pH is equal to five होता है, पीएच का formula minus of log H, anti log दिया टेन रेज टू पावर माइनस फाइव। फिर मैंने आपको एक फॉर्मूला सिखाया P O O H plus P O H is fourteen. मेरे क्लास में कुछ बच्चे कहेंगे यार विशाल सर तो रट्टा मार आते हैं, मैं रट्टे से काम करवाते हैं, मैं रट्टे से करवाने वाला आदमी नहीं हूँ। तो मैंने आपको डिराइव करके सिखाया ये भैया चौदह क्यों आता है, ये ten raise to power minus seven आता है, ये ten raise to power minus seven आता है, ten raise to power minus fourteen, log लग रहा है भैया आंसर आ गया। अच्छा पाँच था भाई इसका पाँच था, इसका पीएच था पाँच, चौदह लगा दो, माइनस कर दो, नौ आ गया, वहां से लॉग की वैल्यू निकाल के OH की कंसंट्रेशन निकालिए। इसको कहते हैं, जैसे कहते हैं ना हनी सिंह जी कहते हैं, इसे कहते हैं हिप हॉप, इसे कहते हैं एसिड Bases Salts, इसे कहते हैं एसिड, Acids का पीएच जबरदस्त तरीके से करिए। ठीक है मेरी सारी क्लास, ये आपने सारा कर लिया। अब सर पीएच के फायदे क्या है वो भी देख लेते हैं मेरे प्यारे बच्चों। ठीक है, लग गया समझ भाई। अब सर पीएच तो काफी इंटरेस्ट है, पीएच का इस्तेमाल क्या करूंगा, यूज ऑफ पीएच लिख लो, use of pH in our daily life. बेटा आपका टूथ डिके होता है, रात को चॉकलेट्स खाते हो, शुगर खाते हो, टूथ डिके होता है, उसको बचाने में हमारे दांत खराब होते हैं, उसको बचाने में हमारा पीएच काम आता है। कैसे आता है? अगर दांत खराब हो रहे हैं इसका मतलब एसिड हम रात को ले रहे हैं, उसका एसिड ले रहे हैं, टूथपेस्ट करो, टूथपेस्ट में बेस होता है तो वहाँ पे पीएच काम है, कितने पीएच के लेना है ये आपको बताया जाएगा। फिर आपके यहाँ एसिड रेन होता है, एसिड रेन क्या होता है? जब बारिश के अंदर बहुत सारे Acids मिक्स होते हैं जिसका पीएच 5.5 से कम होता है जिस बारिश का, उसको एसिड रेन कहते हैं, उसको बताने में हेल्प करता है। फिर मेरे प्यारे अच्छा, अच्छा टूथ डिके में आ रहा है, टूथ एनामल जो होता है ना, जो टूथ एनामल है ये हार्डनेस सब्सटेंस होता है बॉडी का, ये बात याद रखना, किसका hardness substance of the body होता है टूथ एनामल, फॉस्फेट्स का बना होता है। ठीक है, अच्छा उसके बाद एनिमल्स के सेल्फ डिफेंस में काम आता है। जब एनिमल्स में अटैक होता है तो वो अपना पीएच उनके पास होता है, उसके सेल्फ डिफेंस में काम आता है, केमिकल वॉरफेयर कहते हैं हम। ठीक है, आपकी बॉडी में आपको मधुमक्खी ने काट लिया, वहां पे पीएच काम आएगा, क्योंकि मधुमक्खी जब काटती है वो आपकी बॉडी में क्या डालती है, मेथनोइक एसिड। उसको ख़त्म करने के लिए आप वहाँ पे बेकिंग सोडा या कोई और एंटी एसिड यूज कर सकते हो जिनका पीएच सेवन से ज़्यादा हो। ऐसे बहुत सा आपकी बॉडी के अंदर पीएच होता है, एसिडिक एचसीएल एसिड होता है हमारी बॉडी के अंदर, ह्यूमन बॉडी के अंदर होता है पीएच एसिड होता है, हम सिक्रीट करते हैं, उसको ठीक करने के लिए क्या करना है, ये चार पांच टॉपिक्स आपने इसके यूज़ करने किताब से। ठीक है, ये बहुत मुश्किल नहीं है, तो आपको रट्टा है, ये आपको रट्टा लगा सकते हैं। सबसे पहले टूथ एनामल कैसे, टूथ देखिए चॉकलेट खाते हो भाई लोग, जब चॉकलेट खाते हो तो आपके दांत रात को जब सुबह उठते हो मुंह कड़वा होता है, रात को टूथब्रश करो मेरी तरह, मैं भी करता हूँ, मैं भी सिंगापुर गया था, वहाँ से टूथपेस्ट लेके आया, बहुत अच्छा है। आप सेंसोडाइन यूज़ कर सकते हो, कॉलगेट यूज़ कर सकते हो, पेप्सोडेंट यूज़ कर सकते हो, कोई भी इनमें से कर सकते हो।
फिर सेकंड एसिड रेन, जब बारिश आती है उसमें कई बार हमने देखा एसिड रेन आती है, एसिड रेन जिसका पीएच है 5.5 से कम, वो क्यों होती है? बहुत सारी ऑक्साइड्स होती हैं, बहुत सारे एसिड होते हैं, मिक्स कर जाते हैं। फिर होता है एनिमल सेल्फ डिफेंस, किसी ने काटना उसको एसिड के थ्रू पीएच के माध्यम से बचा सकते हैं। बेकिंग सोडा मतलब आपके यहाँ पे कुछ कट गया उसको बचा सकते हो। फॉर्मिक एसिड होता है, मेथनोइक एसिड जिसको कहते हैं। बॉडी, हम ह्यूमन बॉडी के अंदर एसिड होता है, एसिड क्लीन करते हो उसको ठीक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ये सब बताना पड़ेगा आपको इसमें, ठीक है। तो ये थोड़ी लर्निंग है, बड़ा टफिकेशन ये आप कर सकते हो। अब हमने कर लिया जी सब कुछ, हमने Acids के बारे में ऑलमोस्ट न्यूट्रलाइजेशन भी पढ़ ली। अब हम पढ़ेंगे बेसिस। बेसिस पढ़ने से पहले मैं बेसिस के बारे में आप देखिए, मैं आपको हर चीज़ बताऊंगा इसमें, बस आप मेरे साथ पढ़ते रहिए। ओके, मुझे पढ़ने वाले बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं। इन सब में कॉमन चीज़ क्या है? जैसे एसिड ने बताई थी मेरे बेटा, इन सब में कॉमन एक ही चीज़ है, they all have OH negative ion as a common ion. तो आप बेस की डेफिनेशन क्या लिखो अब यहाँ पे, आप बताएं मुझे क्या लिखे। Bases are the compounds which when dissolved in water which when dissolved in water gives OH negative ion, that is hydroxide ion or hydroxyl ion, gives a hydroxyl ion जब हम पानी में डिसॉल्व करते हैं। एग्जाम्पल देता हूं, जितने ऊपर लिखे लिख लीजिए सारे।
ठीक है जी, आइए मेरे सारे प्यारे बच्चों, मुझे होता है आप सब सीखो मेरे से, बड़े प्यार से सीखो। Na positive plus OH negative, Zn plus two plus two OH negative, Mg plus two plus two OH negative, calcium plus two plus two OH negative, K positive plus OH negative, aluminium plus three plus three OH negative. उनके नाम मैं बता चुका हूँ, बट फिर भी नाम बता दूंगा मैं आपको दोबारा इनके। This is sodium hydroxide, also called as caustic soda. इसको हम कॉस्टिक सोडा भी कहते हैं। इसको जिंक हाइड्रोक्साइड ही कहेंगे मेरे प्यारे बच्चों। तो ऐसे आपने ऐसे बेसिस के सारे सीखा, बेसिस में OH नेगेटिव बेसिक बता दिया मैंने आपको, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है, जिंक हाइड्रोक्साइड होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, सब बताया मैंने आपको। अब बेसिस की हमें कुछ प्रॉपर्टीज पढ़नी है बेटा। जो बेसिस होते हैं, पहली बात you should know they are bitter in taste. तो जो बेसिस होते हैं, अगर उनकी प्रॉपर्टीज की बात करें तो वो खट्टे नहीं होते, वो कड़वे होते हैं, बिटर इन टेस्ट होते हैं, ठीक है। They are soapy to touch, जब आप उनको हाथ लगाओ वो साबुन की तरह लगते हैं। उसके बाद they can they turn red litmus में, ये रेड लिटमस ब्लू टर्न कर देते हैं। अगर आप मेरे से बेसिस की पूछोगे क्लासिफिकेशन बेटा, होते तो वैसे ही है जैसे हमने पीछे की है, हमने Acids में की, मैं फिर भी कर देता हूँ, मुझे पता आपको हेल्प मिलेगी। क्लासिफिकेशन ऑफ Bases, जब हम क्लासिफिकेशन ऑफ Bases में पढ़ते हैं, मैं आपको करवाता हूँ जी। पहली क्लासिफिकेशन आप पढ़िए एसिडिटी ऑफ अ Bases पे, आपने बेसिस की एसिडिटी पढ़ लीजिए। सेकेंड क्लासिफिकेशन आप पढ़िए बेटा ऑफ Bases में, base class Bases on the source, कहाँ से उनका ओरिजिन हो रहा है। और थर्ड क्लासिफिकेशन बेटा आप बेसिस की पढ़िए मेरे प्यारे बच्चों, depending on the concentration of Bases. ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट आपने पीछे पढ़ा है तो मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ, depending on the concentration of Bases मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, आपने बात ये समझनी है। अब पहले मैं आपको सिखा दूं एसिडिटी ऑफ बेस क्या होता है। तो आपको सीखना है एसिडिटी ऑफ अ बेस।
is defined as, acidity of a base is defined as, आपको बात सीखनी है, बड़ी इंपॉर्टेंट है, बेसिसिटी की तरह है, the number of OH negative ions released per molecule of a base. कितने OH negative ions release हुए एक मॉलिक्यूल के बेस से। फॉर एग्जाम्पल NaOH मैंने पीछे बनाया बट दोबारा बनाता हूँ यहाँ पे, Na positive plus OH negative। बेटा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड अब पीछे बनाया, दोबारा बना रहा हूँ। बेटा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड अब पीछे बनाया, दोबारा बना रहा हूँ। बेटा एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड अब पीछे बनाया, दोबारा बना रहा हूँ। ये है। अब ये मोनोएसिडिक है, एक है, इसमें दो है, इसमें दो है, इसमें तीन है। तो यही हमने एसिडिटी ऑफ बेसिस में क्लासिफाई करना है। कैसे करना है बेटा, मेरे साथ आइए। सबसे पहले आपको मिलेगा यहाँ पे मोनोएसिडिक बेस। मोनोएसिडिक बेस हो गया जिसमें एक OH है, जैसे कि आपको वहां दिया NaOH है, आप बेटा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड ले सकते हो एटसेट्रा। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, जबरदस्त है। फिर आप ले सकते हो डाई एसिडिक बेस। जब मैं डाई एसिडिक बेस की बात करता हूं that means two O H negative ions. यहां पे लिख सकते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, यहां पे लिख सकते हैं जिंक हाइड्रोक्साइड एटसेट्रा। फिर मैं लिखता हूं बेटा ट्राई एसिडिक बेस, इसका एग्जाम्पल देते हैं बेटा एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड और बहुत सारे F E O H three, ferric hydroxide, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल दे सकते हो मेरे प्यारे बच्चों। करेक्ट है यहाँ तक, जबरदस्त है। नोट कीजिए, मुझे बताइए अगर कोई प्रॉब्लम आती है। हर चीज नोट करनी है, कोई बात छोड़नी नहीं है आपने। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, चलिए अगला आ गया बेसिस ऑफ सोर्स। तो बेटा दो तरह के होते हैं, जैसे पीछे किया, एक होते हैं मैन मेड, एक होते हैं जो हमें, आ, नेचर में पाए जाते हैं, ये सोर्स ऑफ बेसिस हो गए। तो नेचुरल बेसिस होंगे अगर मिलते हैं आपको, और दूसरे आपको मिलते हैं मैन मेड बेसिस। और मेरे प्यारे बच्चों आखिरी कैटेगरी जो इसमें मिलती है वो मिलती है या तो बेस कॉन्सेंट्रेटेड होगा, वैसे कॉन्सेंट्रेटेड बेस बहुत कम होते हैं, या फिर मेरे प्यारे बच्चों डाइल्यूट बेस होगा। डाइल्यूट बेस की मतलब समझते हो, उसमें एसिड बेस कम और पानी ज़्यादा होगा। ये आप कर लोगे क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन से साथ साथ मुझे एक और आपको चीज़ सिखानी है, उसका नाम है एक शब्द है बेस और एक शब्द है एल्कली। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो मैं सिखाना चाहता हूँ आपको। बेस की बहुत इंपॉर्टेंट बात है, एक है बेस एक है एल्कली। है क्या सर ये चीज़ कहाँ से आती है? मैं भी सीखूंगा, आप सीखोगे पक्का? तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। हाँ, आपको वीडियो अच्छी लग रही है, बहुत बढ़िया बात है, फ्रेंड्स को शेयर करो। आपको मेरी ऐप पे मिशन में पढ़ के मजा आ रहा है, फ्रेंड्स को बताओ, ऑन करो, रेफर करो, मजा करो, पढ़ाई करो, सब कुछ करो। तो बेस क्या होता है सर? जैसा बताया बेस क्या होता है, एल्कली क्या होता है sir? It is a base soluble in water. Alkali is a base soluble in water. Example, sodium hydroxide, potassium hydroxide, soluble water है। जो बेस होता है it may be an alkali, ये एल्कली हो सकता है। एंड अब यहां पॉइंट आएगा अच्छा, and may not be an alkali. बात समझ पा रहे हैं? इसका मतलब क्या हुआ? मतलब अगर इसको मैं थोड़ा डिस्क्राइब करूं, every base is not an alkali, but every alkali is a base. It may be an alkali का एग्जाम्पल तो मैंने दे दिया, फिर भी दे देता हूं। इसका एग्जाम्पल आ गया। इसका example may not be an alkali का जिंक हाइड्रोक्साइड, आयरन हाइड्रोक्साइड। मतलब ये बेसिस तो है बट ये एल्कली नहीं है, मतलब ये पानी में नहीं घुलते। तो अगर आपसे कोई पेपर में पूछे what is the difference between a base and alkali, तो क्या जवाब दोगे? A base is a compound which may or may not be soluble in water.
But alkali is a compound which is going to be so soluble in water. It is going to be base which is soluble in water. Second, in the example, third, every base may or may not be an alkali, but every alkali is going to be a base. ये बात समझ ली आपको, ठीक है, अच्छे से लग गया समझ, बहुत बढ़िया, पक्का प्रॉमिस। चलिए अब हम करते हैं chemical properties of bases. Chemical properties कर लो बेसिस की। जब हम केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ बेसिस पढ़ते हैं उसमें हम पहली प्रॉपर्टी पढ़ेंगे बेटा reaction of bases with non metallic oxides. ये आपको बात सीखनी है, बेसिस का नॉन मेटालिक ऑक्साइड। एक इसमें आ सकता है कि आप बेसिस का एसिड साथ कर सको, वो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हमने बड़ा ब्रीफली पढ़ चुके हैं, हम उसको दोबारा नहीं पढ़ेंगे। सेकंड इसमें आता है reaction of bases with metal. ठीक है मेरे भाइयों, आइए। अच्छा, आपको बात सीखनी है, जो नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स होती हैं they are always acidic. That means when a base reacts with a non-metallic oxide, मेरे प्यारे बच्चों, so basically a base is reacting with an acid. You will all tell me in the comment section what does it mean? It means it gives salt plus water. ये salt plus water देता है, ये आपको salt plus water देगा। For example, I can give you a base sodium hydroxide. I can give you this also. It will give you, what does it gives you? Sodium carbonate plus water. Balance कर दीजिए। Then you take a base called as some sodium hydroxide, दोबारा दोबारा ले लीजिए इसको, सल्फर ट्राइऑक्साइड कर दीजिए, क्या बन जाएगा? Na2SO4 plus H2O. Now this is called as sulfur trioxide. आप कोई और भी लेनी है और भी ले सकते हो, जैसे NO2, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, क्या बन जाएगा भाई लोग?
K N O three plus H two O. ठीक है सारी क्लास। बेसिस का मेटल से रिएक्शन कर दीजिए। जैसे मान लीजिए sodium plus Z N O H two है तो क्या बनेगा? N A two Z N O two plus hydrogen gas. This is sodium zincate. मान लीजिए aluminium sodium plus aluminium hydroxide, क्या बन जाएगा बेटा? Sodium aluminate plus hydrogen gas. Balancing up करते रहना बेटा अपने आप लेवल पे। सोडियम एल्यूमिनेट, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, इसमें हाइड्रोजन गैस निकलती है, then burns with a popping sound, correct है। एक इसमें Acids और Bases में बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो आपको सीखना है, और वो पॉइंट है अगर Acids और Bases को क्या होता है जब ये पानी में डिसॉल्व होते हैं, पानी में डिसॉल्व होने के बाद क्या होता है बेटा, अलग-अलग केसेस बनते हैं। केस अगर मैं समझाना स्टार्ट करूं, मैं पहला केस समझाता हूं। जब आप एसिड है, पॉइंट वन लिख लीजिए यहाँ पे, ये मेरे पास एसिड है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, ये मेरे पास कौन है? एसिड है बेटा। कहता है इसमें पानी डाल दीजिए, ये केस वन। दूसरा केस है बेटा, क्या कहता है, इसमें पानी है, कहता है इसमें कौन है? पानी है। कहता है इसमें कौन डाल दीजिए? एसिड। कहता बताओ क्या होगा। यार इसको देख के ना मुझे वो पूड़ी वाले भैया की याद आती है। सपोज कर लीजिए भैया, मुझे बच्चे भी व्हाट्सएप पे दे रहे हैं, हाँ जी सर, हाँ हाँ ठीक है। मान लीजिए भैया क्या कर रहे हैं, पूड़ी वाले भैया जो है वो पूड़ी बना रहे हैं और आप ऊपर से ऐसे पानी फेंक दो, उनकी कढ़ाई के अंदर क्या होगा, छींटे बाहर गिरते हैं। तो ये कुछ इस तरह होता है केस वन। बात समझ रहे हो पूड़ी वाले भैया? केस वन में क्या होगा, when you put water in an water in the acid, then very high exothermic reaction takes place. Then very high exothermic reaction takes place. Takes place, which causes splashing. Which causes splashing. Splashing आती है बाहर. And it may harm also. इसको अवॉइड करते हैं। फिर इस केस में, इन दिस केस, अब क्या किया भैया, पानी है, एक एक बूंद डाल दीजिए acid. When you put acid drop by drop in a flask containing, in a flask containing an acid, less exothermic reaction takes place. Less exothermic reaction takes place and no splashing or injuries caused. ये आपको बात समझनी है, क्लियर है सारी का? ये तो होगा पहली बात। दूसरी बात, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, पॉइंट केस नंबर टू बड़ा इंपॉर्टेंट है। कहता है अगर मैं एसिड में पानी डिसॉल्व कर दूं तो क्या होगा, और अगर मैं बेस में पानी डिसॉल्व कर दूं तो क्या होगा। क्या इनकी स्ट्रेंथ इंक्रीज करेगी, क्या इनकी स्ट्रेंथ डिक्रीज करेगी। देखो बेटा, अगर आप एसिड में पानी डिसॉल्व करते हो then the number of ions H positive और hydronium ions, then in the number of H positive और हाइड्रोनियम आयंस Get decreased. Number of H positive और hydronium ions per mole get decreased. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, नंबर ऑफ H positive ions होते हैं, हाइड्रोनियम आयंस होते हैं, per mole they get decreased on the addition of water, on the addition of water, on the addition of water, and therefore strength of an acid decreases. Same इसमें होता है, जब आप बेस प्लस वाटर डालते हो तो क्या होता है मेरे बच्चों, जब बेस प्लस पानी डालते हो, number of OH negative ions decreases per molar. Therefore, strength of a base, strength of a base decreases. ये बात आपको समझनी है। तो पेपर में सवाल आता है हमेशा, पेपर में सवाल क्या आता है, भाई आपने एसिड में पानी डाल दिया, क्या होगा भाई, स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। कैसे? क्योंकि इसमें H पॉजिटिव या OH नेगेटिव आयन जो है पर मोल वो डिक्रीज करते हैं, बेस में भी सेम काम होगा। नोट कीजिए कॉपीज में, जबरदस्त जबरदस्त है, जबरदस्त। लिखिए जी अगला, फिर अगला मैं सिखाऊंगा आपको, ठीक है। अच्छा, इसमें एक और बात सीखनी है, वो बड़ी ज़बरदस्त बात है, मैं वो भी सिखाता हूँ आपको, बड़ी ज़बरदस्त बात है, वो भी सीख रहा ज़रा बात। आइए जी, बहुत आराम से काम सीखना है, ठीक है। चलिए, क्या कहता है, कहता मान लीजिए, इसी का थर्ड पार्ट है, कहता है मेरे पास डाइल्यूट सोल्यूशन है HCl का, मेरे पास डाइल्यूट सोल्यूशन है HNO3 का, और मेरे पास डाइल्यूट सोल्यूशन है ग्लूकोज का, मेरे पास डाइल्यूट सोल्यूशन है अल्कोहल का, ठीक है, करेक्ट है। कहता है ये वाले बंदे बिजली कंडक्ट करते हैं, ये वाले बंदे बिजली कंडक्ट करते हैं, और ये वाले बंदे बिजली कंडक्ट नहीं करते।
क्या कहता, ऊपर वाले बंदे जो है वो बिजली कंडक्ट करते हैं, ये वाले बंदे बिजली कंडक्ट नहीं करते। बताओ कारण। देखो मैंने होगा, अगर आप मेरे साथ पढ़ोगे ना, इतने बढ़िया कॉन्सेप्ट्स कर दूंगा ना, जिंदगी में याद है वो सबसे बड़े हैं। और अपने सात बच्चों को यहाँ भेजोगे विशाल सर बस पढ़ने के लिए। कहते हैं इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट क्यों करते हैं? कहता क्योंकि चाहे वो डाइल्यूट एच सी एल है, चाहे वो डाइल्यूट एच एन ओ थ्री है, या कोई और एसिड है, they have free H positive और H three P O O ions on dissociation. और बिजली कंडक्ट करवाने के लिए फ्री आयंस की प्रेजेंस मैंडेटरी है। फ्री आयंस की प्रेजेंस क्या है? मैंडेटरी। इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन की बात करते हैं ग्लूकोज और अल्कोहल की। ग्लूकोज और alcohol they are non electrolytes. Non electrolyte का मतलब है they have only molecules and they have no ions. They have only molecules and no ions. And when they have only molecules and no ions, electricity cannot be conducted. Electricity cannot be conducted. Very important. इसमें एक और सवाल बनता है, मैं आपको हर तरह का सवाल बता सकता हूँ। इसमें सवाल बनता है, अगर मेरे पास एक ड्राई एच सी एल गैस है और अगर मेरे पास एक एच सी एल सोल्यूशन है, एक्वस एच सी एल का सॉल्यूशन है, बताओ भाई ब्लू लिटमस पेपर को चेंज करना है, ब्लू लिटमस टू रेड करना है, कौन करेगा, पहला वाला कि दूसरा वाला? सवाल ये है। तो मैंने क्या जवाब देते हैं भाई, बेटा ये बिल्कुल नहीं करेगा, ये कर देगा। कहता क्यों? कहता कभी भी ब्लू लिटमस को रेड लिटमस करना है उसके लिए एसिड की जरूरी है। Acid along with water mandatory. किसी ने पूछा भाई एसिड तो था ऊपर वाले के पास, वाटर है नहीं था, तो क्या वो वाटर क्यों जरूरी है? बेटा जो वाटर होता है ना, पानी, वाटर है in the dissociation. किसमें हेल्प करता है? Dissociation of an acid. Sir ऐसा क्यों? आपको जान के बहुत खुशी होगी। वाटर की एक, एक प्रॉपर्टी होती है जो इसको डिसोसिएट करवाती है, उस प्रॉपर्टी को कहते हैं डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। बड़ी क्लासेस में पढ़ोगे। वाटर का डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट हाईएस्ट होता है, इसीलिए कहते हैं water is a universal solvent. इसीलिए कहते हैं पत्थर के ऊपर रोज पानी डालो उसमें भी शेड हो जाता है, इसीलिए it helps the dissociation of an acid. Therefore in the absence of an acid और in the absence of water, dry HCl gas will have only molecules which will not conduct electricity, which will not conduct electricity. अगर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करनी है तो मेरे प्यारे बच्चों ये चाहिए, क्योंकि यहाँ पानी है। जैसे अगर 10th में टॉप करना है तो विजन की ऐप चाहिए आपके मोबाइल पे, विजन का कोर्स ज्वाइन करना पड़ेगा, इसी तरह ये करना पड़ेगा, इसके बिना काम नहीं हो पाएगा। लग गया सारी क्लास को समझ? कोई प्रॉब्लम तो मुझे बताइए, कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे बता सकते हो, ठीक है। तो यहाँ तक बेटा आपका बेसिकली Acids और Bases था कंप्लीट। आज हमने इस फर्स्ट लेक्चर में पूरा का पूरा एसिड बेसिस किया है। अब हम करेंगे इसका सॉल्ट्स, अभी करते हैं। आइए मेरे प्यारे बच्चों, अब इसका सॉल्ट्स करेंगे। तो ठीक है बेटा, अब हो गया हमारा Acids और Bases। मैं जैसे बताया अब सॉल्ट्स कर लेंगे, बट सॉल्ट से पहले मेरे माइंड में एक क्वेश्चन आया आपके लिए। क्वेश्चन नहीं है ये, मुझे लगता है बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि सर कई बार cbse में ये सवाल पूछा गया, दो तीन सवाल हैं, मैं आपसे डिस्कस कर लेता हूँ फटाफट से। कहते हैं सबसे पहले विनेगर में कौन सा एसिड होता है, एंट स्टिंग में कौन सा एसिड है, नेटल स्टिंग में कौन सा एसिड है, अच्छा टोमेटोज में कौन सा एसिड है, अच्छा भाई ऑरेंजेस में कौन सा एसिड है, अच्छा और टैमरिंड में कौन सा एसिड है। ये आपके बेसिकली सोर्सेज हैं जहां से एसिड मिल सकता है। बेटा विनेगर में आपको याद रखना है, आपको मिलता है एसिड एथेनोइक एसिड, जिसको आप एसिडिक एसिड भी बोलते हो। एंड स्टिंग और नेटल स्टिंग में दोनों में एक ही एसिड मिलता है, वो मिलता है मेथनोइक एसिड, जिसको आप फॉर्मिक एसिड भी बोलते हो।
किताबों में कुछ जैसे एनसीईआरटी पढ़ लोगे, अरियत पढ़ लोगे, लक्ष्मी सिंह पढ़ लोगे, एवरग्रीन पढ़ लोगे, वह फॉर्मिक लिखा है। फॉर मेथनॉल भी बोल सकते हो और फॉर्मिक बोल सकते हो, आपकी अपनी मर्जी है। ऑरेंजेस में मिलता है आपको सिट्रिक एसिड। अब आप सारे बताओ मुझे टोमेटोज और टैमरिंड में कौन सा मिलता है, सोच के बताइए जरा मुझे सारे बच्चे, टोमेटोज और उसमें कौन सा मिलता है? बेटा आपको याद होना चाहिए टोमेटोज में मिलता है ऑक्सैलिक एसिड। कुछ बच्चे कहेंगे सर ऑक्सैलिक एसिड का फॉर्मूला पता है? हाँ भाई पता है, आपको सीखना है साथ मेरे। ये ऑक्सैलिक एसिड होता है और टैमरिंड में हमेशा आपको मिलता है टार्टरिक एसिड। ठीक है, ये सीबीएसई कुछ आते क्वेश्चन। एक सवाल पूछता है वो अपना सीबीएसई कि भाई मान लीजिए कि सोल्यूशन है, ठीक है, एक सॉल्यूशन है आपके पास, मान लीजिए मैं मानता हूँ इस सोल्यूशन का, वैसे मैं डिस्कस कर चुका हूँ पीछे, पर मैं दोबारा कर रहा हूँ डिस्कस। इस सोल्यूशन का जो पीएच है मान लीजिए मैं लेके चलता हूँ फाइव है, ये साढ़े पाँच तक एसिड रेन का पानी में, ठीक है, समझने में गया पाँच है। कहता बताओ ये सोल्यूशन एसिडिक है कि बेसिक है? पहला सवाल, तो आपको बताइए वो क्या होगा जवाब। ये सोल्यूशन एसिडिक है, ये तो सारी क्लास को पता है, सारे मोहल्ले को पता है। पीएच लेस देन सेवन है तो एसिडिक होता है। क्या नहीं पता वो देखो, कहता है अगर ये एसिडिक सोल्यूशन है इसमें एच पॉजिटिव आयंस हो गए, मैंने पीछे करवाया, यस सर। कहता क्या इसमें OH नेगेटिव आयंस की प्रेजेंस होगा? ये सवाल पूछा उसने। एच पॉजिटिव तो होंगे, तो मैंने जवाब दिया पीछे आपको, इसका जवाब होगा यस, इसके पास OH नेगेटिव आयंस भी होंगे। कहता प्रूव करो, मैंने पीछे बताया था आपको हर सोल्यूशन का पीएच प्लस पीओएच कितना होता है, 14। मान लो इसका पीएच कितना है 5, इसका पीओएच कितना हो गया भाई, कितना हो गया 9। मैंने कहा था जो आप में से इस देश के डॉक्टर्स और इंजीनियर्स आई आई टीज और एम्स में जाएंगे उनको ये पढ़ना पड़ेगा आयनिक इक्विलिब्रियम प्लस वन में। तो यहाँ से OH की कंसंट्रेशन मैंने सिखाई थी निकालनी, टेन रेज टू पर एंटी लॉग लेके कितनी आ गई, टेन रेज टू पर माइनस नाइन। बात लगी सब। तो जो सोल्यूशन एसिडिक है उसमें एच भी या OH भी, जो बेसिक है उसमें भी एच और OH दोनों है। किसी में एच की मात्रा ज्यादा है, किसी में OH की मात्रा कम है, किसी में OH की मात्रा ज्यादा है, एच की मात्रा कम है। इस बात का अंतर है और अंतर नहीं है। ठीक है, एक बात आपको और बात सिखाना चाहूंगा, वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो है इंडिकेटर्स की।
ठीक है, इंडिकेटर्स बेटा, व्हाट आर इंडिकेटर्स? इंडिकेटर्स का तो क्या होता है? मान लीजिए आपने एक क्लास लगा ली मेरी, इस क्लास के बाद मैंने एक टेस्ट रख दिया, उस टेस्ट में आपके नंबर आ गए, उस टेस्ट इंडिकेट करता है आपको टॉपिक कितने अच्छे समझ आया। आपका थर्मामीटर है, मुंह पे लगाते हो, इंडिकेट करता है बीमार हो गए नहीं बीमार। ठीक है, आप सुबह एसी में बैठते हो, इंडिकेट करता है गर्मी लग रही है सर्दी लग रही है, ये इंडिकेटर्स होते हैं लाइफ के। इसी तरह एसिडिटी और बेसिक को इंडिकेट करने के लिए कुछ इंडिकेटर्स हैं। पहला इंडिकेटर होता है यूनिवर्सल इंडिकेटर और दूसरे होते हैं आपकी सिंथेटिक इंडिकेटर्स। हम इसके ऊपर ज़्यादा बात करें और इसमें मैं आपको एक छोटा सा होमवर्क भी दूंगा अभी। जब मैं यूनिवर्सल इंडिकेटर की बात करता हूं तो यूनिवर्सल इंडिकेटर का हर पीएच पे एक, एक अलग रंग आता है। पीएच फाइव पे, पीएच सिक्स पे, पीएच सेवन पे, पीएच एट पे, पीएच फोर्टीन पे अलग रंग आता है। जब मैं सिंथेटिक इंडिकेटर्स की बात करता हूँ, मेरे पास आता है फिनोफ्थलीन, मेरे पास आता है टर्मरिक पाउडर, कुछ लोग इसको नेचुरल में भी लेते हैं, मेरे पास आता है मिथाइल ऑरेंज। ये सारे आए हैं। होमवर्क ये है, आपने मुझे बताना है और मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है कि इसमें अगर एसिडिक हो इसका कलर क्या होगा, अगर बेसिक हो तो इसका कलर क्या होगा। ये होमवर्क आपका। और आखिरी इंडिकेटर मेरे प्यारे बच्चों को आता है, वो आता है ऑलफैक्टरी इंडिकेटर्स। ऑलफैक्टरी इंडिकेटर्स क्या होता है? जो इंडिकेटर्स चेंज करने, वे change their smell indicating whether it is an acid or a base. For example, sir example है आपके पास कि हवा में ही है, बड़े एग्जाम्पल है भाई, दो तीन देता हूं आपको एग्जाम्पल्स। वनीला, अनियन और लौंग, क्लब, ये तीनों इसके एग्जाम्पल्स बन जाएंगे ओल्फैक्टरी के। ये एसिडिक में कोई और स्मेल है, बेसिक में कोई और स्मेल दिखाते हैं। ठीक है, अब हम फटाफट से सॉल्ट स्टार्ट करते हैं। तीन चार क्वेश्चंस थे। पहला क्वेश्चन आ गया ये वाला, फिर आ गया ये वाला और फिर आ गया ये वाला। हमने इससे पीछे पे क्वेश्चंस किए थे, जैसे मैंने बताया था भाई कि ये पानी किस में डालना है, फिर मैंने सिखाया था एसिड में पानी डालोगे डाइल्यूट करो क्या होगा, बेस में पानी डालोगे क्या होगा। फिर हमने आपको सिखाया डाइल्यूट ये कंडक्ट करता है, ये नहीं कंडक्ट करता। मैंने बताया ये कंडक्ट नहीं करता, ये कंडक्ट करता है, इन सब के कारण बता दिए। ठीक है, अब हमने करना है सॉल्ट्स। ठीक है जी, अब हम करेंगे हमारा अगला टॉपिक सॉल्ट्स। तो बेटा जैसे कि मैं बता चुका हूँ, सॉल्ट्स जो हैं They are formed by the neutralization reaction. अब मैंने बताया था सॉल्ट्स हमारे पास तीन कैटेगरीज में होते हैं। पहले सॉल्ट्स होते हैं न्यूट्रल सॉल्ट्स, दूसरे सॉल्ट्स होते हैं बेसिक सॉल्ट्स, और तीसरी कैटेगरी होती है एसिडिक सॉल्ट्स। ठीक है मेरे बच्चों, जो न्यूट्रल सॉल्ट्स होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, इनका जो पीएच होता है वो सेवन होता है और ये स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से बनते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे ये बनते हैं NaCl। बेसिक सॉल्ट्स, इनका पीएच मोर देन सेवन होता है, ये वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस से बनता है। एग्जाम्पल के तौर पे सोडियम कार्बोनेट, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे सोडियम कार्बोनेट। बहुत सारे ऐसे और आते हैं, है ना। एसिडिक सॉल्ट्स जिनका पीएच लेस देन सेवन है, एग्जाम इस बनते कैसे हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेसिक। इनका एग्जाम्पल आप ले लीजिए अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम सल्फेट, ठीक है, ये ऐसी एग्जाम्पल्स आ गए सॉल्ट्स के। अब इन सॉल्ट्स के बेसिस पे हमने इन्हीं फैमिली ऑफ सॉल्ट्स में से हमने सॉल्ट सिलेबस में पढ़ने हमारे। पहला सॉल्ट जो बड़ी बार इस्तेमाल होता है हर जगह, उसका नाम है common salt. The first type of salt that we are going to study today is common salt, NaCl. बेटा बताऊँ क्या है, एक सिंपल सी बात बताऊँ, कितना एसिड और बेस पड़ा इस चैप्टर में लगा लीजिए, दस नंबर का पेपर आता है या आठ नंबर का आता है, तो पांच नंबर आएंगे एसिड में, इसमें से पांच नंबर सॉल्ट में से। और सॉल्ट में कुछ ऐसी चीजें जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके फर्दर के लिए, तो बहुत ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। कॉमन सॉल्ट को NaCl कहते हैं। It is also called as rock salt, it is also called as sodium chloride और टेबल सॉल्ट। अब हमने पढ़ना है इन सॉल्ट में से क्या-क्या हम ऑब्टेन कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने लिया सोडियम क्लोराइड का एक्वा सोल्यूशन, मैंने सोडियम क्लोराइड का एक एक्वस सोल्यूशन लिया। जब मैंने इसका एक्वस सोल्यूशन लिया उसमें से मैंने इलेक्ट्रिसिटी पास की, इलेक्ट्रिसिटी पास कर दी। याद रखिए सोडियम क्लोराइड के एक्वस सोल्यूशन को हम कहते हैं brine. Aqueous solution of sodium chloride is brine. अब इसका प्रोडक्ट्स क्या मिलेंगे हमें वो देखिए, NaOH प्लस क्लोरीन गैस निकलती है प्लस हाइड्रोजन गैस निकलती है। इस पूरे प्रोसेस को याद रखिए हम क्या कहते हैं, वी टर्म इट एज, इस पूरे प्रोसेस को हम कहते हैं chlor alkali process. Why it is termed as a chlor alkali process? Because chlorine gas released at anode, hydrogen alkali is also released. Alkali that is sodium hydroxide and hydrogen gas released at cathode. मेरे प्यारे बच्चों ये आपको बात समझनी है, मतलब ये निकलता है एनोड पे, ये आपको बात सीखनी है। और मेरे प्यारे बच्चों सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस कहाँ निकलती है? कैथोड पे। सर इसका कोई लॉजिक है? ये वहाँ ये वो, हाँ जी बेटा लॉजिक है। इलेक्ट्रोलाइसिस में आपको सीखना है, ये आप समझ सकते हो। यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइसिस में आपको बात सीखनी है हमेशा। पहली बात तो डीकम्पोजिशन होता है, it is the decomposition in either, दो स्टेज में होता है किसी भी सब्सटेंस का डीकम्पोजिशन इन आइदर मोल्टन और एक्वा सोल्यूशन में, या तो मोल्टन सब्सटेंस का या एक्वा सोल्यूशन का। एक सेटअप लगता है, कैसे सेटअप होता है देख लीजिए आप सारे। ये बेटा इसका एक दो इलेक्ट्रोड्स होते हैं, ये दो इसके इलेक्ट्रोड्स है बेटा।
ये पॉजिटिव लगा इसको, हम इसको कहते हैं एनोड और इसको हम कहते हैं कैथोड। जितने भी नेगेटिव आयंस होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, जो कि अनायंस होते हैं वो एनोड पे जाते हैं। जितने भी पॉजिटिव आयंस होते हैं जो कि कैटायंस होते हैं वो कहाँ जाते हैं बेटा? कैथोड पे। इसलिए हम कहते हैं A goes to A and C goes to C. ये बात समझ ली आप। अच्छा, एनोड पे होता क्या है वो भी आपको सिखा देते हैं। Anode goes for oxidation, chapter 1 में पढ़ा होगा आपने, that means loss of electrons. Cathode does the reduction, that means the gain of electrons. ये आपको सीखना है। इसलिए ये वाला कैथोड भी आया, ये वाला कैथोड भी आया, ये वाला कहाँ पे आया? एनोड के अंदर। तो आपको इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? Chlor alkali process. Chlor alkali process का मतलब क्या हुआ कि इसमें एक क्लोरीन गैस निकलती है, एक इसमें एल्कली निकलती है। कौन कौन सी एल्कली? सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस निकलती है कैथोड पे, और ये कहाँ पे निकलती है? एनोड पे। इक्वेशंस के साथ आपको इसे बैलेंस करना पड़ेगा। यहाँ पे 2 आ जाएगा मेरा प्यारा बच्चा, और इसको बैलेंस कर लीजिए। कोई भी प्रॉब्लम तो मुझे बताइए। तो ठीक है, यहाँ समझ। अब कुछ बच्चे पूछते हैं सर जो प्रोडक्ट्स निकलते हैं ऑफ द क्लोर एल्कली प्रोसेस, उसका कोई फायदा है दुनिया में? जो प्रोडक्ट्स हैं क्लोर एल्कली प्रोसेस के, इनके कोई फायदे हैं? हाँ बेटा, बहुत फायदे हैं। पहला प्रोडक्ट कौन सा? सोडियम हाइड्रोक्साइड। हाँ जी सर, फायदे हैं। फायदा क्या है? It is use for degreasing the metals, metals की ग्रीस उतारने में काम आता है। और क्या काम आता है बेटा? साबुन बनाने में काम आता है, बेदिंग सोप की मैन्युफैक्चर में काम आता है। ठीक है सर। प्लस सर क्लोरीन के काम आता है। हाँ भाई आता है क्लोरीन भी काम, as a disinfectant in the swimming pools. अच्छा, ये पीवीसी बनाने में काम आता है। सर हाइड्रोजन गैस का काम आती है, वो भी आती है भाई, हाइड्रोजन गैस भी काम आती है, बताता हूँ। Use as a fuel, also use to manufacture, also use to manufacture Also used to manufacture ammonia. Why ammonia is important? For fertilizers. तो इसके यूजेस भी आपको साथ ही साथ कर लेने हैं, ठीक है। बिना टाइम वेस्ट किए कोई प्रॉब्लम, ये इलेक्ट्रोलाइसिस समझ लिया, वो वो समझ लिया, कोई भी प्रॉब्लम मुझे बताओ, ठीक है। अब आते हैं हम सेकंड टॉपिक पे हमारे। आज सेकंड सॉल्ट हम पढ़ेंगे ब्लीचिंग पाउडर। कौन सा पढ़ेंगे? ब्लीचिंग पाउडर। फॉर्मूला, ये फॉर्मूला है। ब्लीचिंग पाउडर क्या होता है? और मजे करते हैं ना हम लोग सारे human beings, man gender equality से, लेडीज भी और जेंट्स भी आजकल ब्लीच लगाते हैं फेस पे, बालों पे, मतलब बॉडी पे। इसका नाम क्या बनेगा? इसका नाम बनेगा कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है जी, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। अगर मैं इसकी प्रेपरेशन की बात करूं, प्रेपरेशन कैसे होगी बेटा इसकी? आपके पास स्लेक्ड लाइम होगा जिसको हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं, उसके बीच में आप क्लोरीन गैस पास कर दीजिए। Take this dry chlorine gas, तो क्या होगा बेटा यहाँ में? C A O C L two plus H two O. This gives you bleaching powder और द कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। ये आपने ना एक बात और याद रखनी है, ये जो क्लोरीन होता है यहाँ पे, it is a very good chlorinating agent as well as a very good oxidizing agent. साथ ही बहुत बढ़िया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी है। ये बात समझनी है, ठीक है। नोट करो साथ साथ, मैं चाय का एक सिप ले लूं भाई, नोट करो मेरे भाई, ठीक है। ये हमने बात समझ ली। इसका फायदा क्या है सर? दो तीन फायदे हैं ब्लीचिंग पाउडर के। पहला फायदा, used to bleach the clothes, कपड़े ब्लीच कर देता है। पल्प वैक्स ब्लीच कर देगा। Used as a disinfectant, Use as a disinfectant. Sir एक चीज पूछनी है, कंपटीशन में बच्चों का सवाल है, बोलो बच्चा। सर ये बताओ जो आपने लिखा है इस लाइन का मतलब क्या? बताता हूँ भाई आपको मतलब, समझना मतलब। मान लीजिए मेरे पास एक कंपाउंड है जिसका नाम है इथेनॉल, आपने क्लोरीन डाल दिया एक्सेस में, ये कंपाउंड है इथेनॉल, ये हम कार्बन कंपाउंड से बनेंगे, कहता है इसका प्रोडक्ट क्या निकलेगा? इसका प्रोडक्ट ये निकलेगा, इसका नाम क्या बन गया? Two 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 trifluoro ethanol. ये होता है chlorination. This is called as chlorination. Chlorination का मतलब है ये क्लोरिनेटिंग एजेंट है। क्लोरिनेटिंग एजेंट का मतलब हुआ H को या किसी और को Cl में बदल दिया। लगा मेरी बात को समझ? लग गया सर। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का मतलब होता है वो अपनी किसी स्पीशीज को ऑक्सीडाइज करके नेक्स्ट में शिफ्ट कर देगा। जो क्लोरीन है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी है और क्लोरीन जो है वो क्लोरिनेटिंग एजेंट भी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको नोट करना है। ये क्लोरिनेटिंग एजेंट का मैंने बता दिया, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल आप कर सकते हो। थर्ड हमारे पास जो कैटेगरी आती है सॉल्ट्स की, वो आती है बेटा आपने समझनी है। Third category is baking soda. Baking soda is NaHCO3. NaHCO3 is also called as sodium bicarbonate or it is called as sodium hydrogen carbonate. ये भी इसका ही नाम है। अच्छा, पीछे मैं पहले करवा दूं कुछ और, एक और नोट करवा देते हैं हम बेटा, आपको समझना है कुछ सॉल्ट्स का नाम, जैसे कि F E S O four dot seven H O. हम आगे बढ़ेंगे बट यहाँ हम पढ़ लेते हैं C U S O four dot five H O, Z N S O four dot ten H two O. बेटा इसका नाम होता है ग्रीन विट्रॉल, और ये ग्रीन कलर का मिलेगा आपको। इसका होता है इसका ब्लू विट्रॉल, क्योंकि ये प्लेन ब्लू कलर का होता है। और बेटा इसका नाम होता है वाइट विट्रॉल, क्योंकि मेरे प्यारे बच्चों ये वाइट कलर का होता है।
ब्लू, ग्रीन। ये डॉट का मतलब होता है हम आगे बढ़ेंगे। इस डॉट का मतलब है मेरे प्यारे बच्चों, तीनों डॉट्स का मतलब है, इसको कहते हैं वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। क्या कहते हैं? वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। हम आगे बढ़ेंगे टॉपिक, बट अभी के लिए मैंने आपको इनका कलर लर्न करवाया। पहला वाला green vitriol, blue vitriol and white vitriol formulas के साथ। तो कर रहे थे सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट और बेकिंग सोडा, ये कर रहे थे। सर ये बनता कैसे? सबसे पहले इसकी प्रेपरेशन पे चलते हैं। चलिए सर इसकी प्रेपरेशन करवाते हैं मैं अपने बच्चों से। करना क्या है, पहले सोडियम क्लोराइड लीजिए, फिर वाटर लीजिए, फिर कार्बन डाइऑक्साइड लीजिए और फिर अमोनिया लीजिए, सारे एक ही मोलर रेशियो में, वन रेशियो वन में। यहाँ पे मेरे बच्चों के पास जो बनता है that is ammonium chloride plus baking powder. ये मेरे बच्चों के पास बेकिंग पाउडर बनता है, साथ ही साथ ये क्या बनाता है, अमोनियम क्लोराइड बनाता है। ठीक है, सबको नाम इसका पता है, sodium chloride, water, carbon dioxide. और अगर बाई चांस किसी को नहीं पता तो बता दो इसका नाम क्या होता है, this name is ammonium. Note कर लिया बेटा, इसकी प्रेपरेशन है, ये इसकी प्रेपरेशन नोट कर लीजिए मेरे प्यारे बच्चे। ठीक है जी। अच्छा, इसको इस्तेमाल क्या करते हैं सर? बेटा ये फास्टर कुकिंग के लिए यूज किया जाता है, either for the fasting cooking और टू मेक क्रिस्पी पकौड़ास, इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप इसका पीएच चेक करो, जो इसका पीएच निकलेगा that will be more than seven, that mean ये बेसिक सॉल्ट हो गया। इसलिए कभी-कभी हम इसको एज एन एंटी एसिड भी यूज कर लेते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये माइल्ड नॉन कोरोसिव बेस भी है, माइल्ड है और नॉन कोरोसिव बेस है मेरे प्यारे बच्चों। ये बात समझ लग गया मेरे प्यारे बच्चों को। अब और क्या होता है सर इसके अंदर? बेटा अगर आप इसको हीट करोगे, अगर आप इसको हीट करते हो, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप इसको हीट करते हो तो क्या होता है, देखो तो क्या होगा? Na2CO3 plus carbon dioxide निकलती है, प्लस वाटर निकलता है। मेरे प्यारे बच्चों, ये जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है जो बाहर निकली, it is responsible for making the bread and the cakes softer and puffier. थोड़ा पफ में आ जाता है वो। मेरी बात लगी सारी क्लास पर समझ, नोट कीजिए। ठीक है जी, क्लियर है यहाँ तक? ये होता है। अब मुझे कोई पूछे ये, ये रिएक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट है तो आपको याद रखना है, ये रिएक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट है तो आपको याद रखना है। अगर मेरे से कोई पूछे सर इसका फ़ायदा क्या है, यूजेस तो मैंने बता चुके, ऊपर भी लिख दिया, बट अभी फिर लिख देता हूँ एक और। जो सोडियम कार्बोनेट है या बेकिंग पाउडर लिख लेते हैं हम इसको, बेटर और रहेगा, हम इसको बेकिंग पाउडर लिखते हैं। जो बेकिंग पाउडर है it is used as an ingredient. Ingredient समझते हो, उसमें डालते हैं। जैसे अज्यूम कर लो ये मैं चाय पी रहा हूँ, हम्म? ये चाय के अंदर डिप डली है, दूध डला है, ये इसके इंग्रेडिएंट्स है। It is used as an ingredient for baking soda. इधर बेकिंग सोडा आएगा और बेकिंग पाउडर आएगा, बेकिंग पाउडर। अच्छा जी, इसका मतलब क्या होगा सर? बताता हूँ सर आपको, अभी सारी चीज़ बताता हूँ, इनका असर सच क्या है, सच का सामना करेंगे हम अभी। बेटा जो बेकिंग पाउडर होता है ना, वो baking soda plus tartaric acid से बनता है। ये एक माइल्ड एडिबल एसिड है, एक माइल्ड एडिबल एसिड है। जब ये करता है, ये टार्टरिक एसिड एच पॉजिटिव देगा, तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज करता है, जैसे मैंने बताया।
जब ये होता है, ये क्या करता है, it is responsible for making the breads and the cakes softer and puffier. तो जब भी बेकिंग पाउडर जो होता है, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा में अंतर नीचे तो बेसिक बहुत अंतर है। बेकिंग पाउडर में बेकिंग सोडा होता है और एक माइल्ड एडिबल एसिड है जिसका नाम टार्टरिक एसिड है। वो एच पॉजिटिव आयन देता है, उससे वो हीट होता है, हीट करके वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज करता है, जिसके कारण केक्स हमारे सॉफ्ट होते हैं, फ्लफी होते हैं, पफी होते हैं। और इसका अगर एक और यूज पूछो मेरे से, तो मेरे से एक और यूज इसका ले लीजिए। It is use as an anti acid and also used as a fire extinguisher. इसको फायर एक्सटिंग्विशर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नोट कीजिए मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है भाई, नोट कर लिया। चलिए अब करते हैं फोर्थ पॉइंट हमारा आता है बेटा, फोर्थ पॉइंट आता है हमारा वॉशिंग सोडा। जो वॉशिंग सोडा ना बच्चा, उसका फॉर्मूला होता है N A two C O three dot ten A. देखो कुछ लोग इसको लिखते हैं, आपको ध्यान रखना है इस बात का, कुछ लोग इसको लिखते हैं अलग-अलग नाम देते हैं। कुछ लोग इसको देते हैं सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट, और कुछ लोग इसका नाम देते हैं सोडियम कार्बोनेट। बात समझ रहे हो? एक कुछ लोग इसका नाम डेकाहाइड्रेट डालते हैं, इसका मतलब थोड़ा सर बताओ होता क्या बेटा, जब मैं फॉर्मूला लिख रहा हूँ जरा बात समझना। पहली बात, डॉट का मतलब ये नहीं है कि ये मल्टीप्लाई हो रहा है, डॉट का मतलब ये भी नहीं है कि ये डेसिमल है। तो डॉट का मतलब है क्या? डॉट का मतलब है इस सॉल्ट ने, सोडियम कार्बोनेट के सॉल्ट ने हवा से दस वाटर मॉलिक्यूल्स एब्जॉर्ब किए हैं, इसलिए इस सॉल्ट को मैं कहता हूं हाइड्रेटेड सॉल्ट, और मैं इस सॉल्ट को कहूंगा एनहाइड्रस सॉल्ट। जो सूखा है इसे कहते हैं एनहाइड्रस, जिसमें पानी के मॉलिक्यूल डल गए उसको क्या कहेंगे? हमेशा हाइड्रेटेड सॉल्ट। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, मुझे बिस्किट देना, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ एक छोटा सा, मैं आपको प्रैक्टिकल लाइफ की एग्जांपल दे रहा हूँ। मान लीजिए मेरे पास बिस्किट्स पड़े हैं, ये देखो सबको बिस्किट नजर आ रहे हैं, ये बिस्किट पड़े हैं।
आपके घर में गेस्ट आता है, ये बिस्किट्स नजर आ रहे हैं, ठीक है, बिस्किट्स। आपके घर में गेस्ट आया, आपने बिस्किट्स भरे हुए थे, एक गेस्ट से बड़ी लंबी बातचीत होगी, तो मम्मा चाय ले आई, रख दिया, एक घंटा बिस्किट खुले रहे, दो घंटे खुले रहे, या भुजिया खुला रहा। जब एक दो घंटे पर उसको खाते हो टेस्ट क्या होता है, सिला बनाता है, उसको हम कहते हैं उस बिस्किट या भुजिया ने पानी एब्जॉर्ब किया, हवा में से पानी क्या किया, एब्जॉर्ब किया। जो पानी एब्जॉर्ब करता है उसको हम कहते हैं वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। क्या कहते हैं? Water of crystallization. So when I say hydrated salt, that means it has absorbed the water molecules, and this water is called as the water of crystallization. अगर मैंने इसको डिफाइन करना मैं कैसे कर सकता हूँ? Water of crystallization is defined as, कैसे डिफाइन करेंगे बेटा? It is defined as fixed number of, as the fixed number of water molecule absorbed by a substance or a compound when left open in air. बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमने पीछे करवाए, अभी अभी करवाए पीछे सारे एग्जाम्पल्स। ये सारे देखिए एग्जाम्पल्स हमने भी किए, ये सारे तीनों के तीनों एग्जाम्पल्स मैं रिपीट करूंगा आपके सारे एग्जाम्पल्स। मैं अपने बच्चों के लिए रिपीट भी कर सकता हूँ, करूँगा। जैसे मान लीजिए सबसे पहले यही है, फिर इसके बाद आ गया F E S O four, फिर इसके बाद आ गया C U S O four, फिर इसके बाद आ गया जिंक सल्फेट, फिर इसके बाद आ गया मेरे प्यारे बच्चों एक नाम है, क्या नाम है उसका, सोचो, सर ने करवाया हुआ है, आज नहीं करवाया बट पहले आपने किया होगा, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। इसका नाम आप, इसमें कितने वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, दस अब्जॉर्ब किए, इसने सात किए, इसने पांच किए, इसने फिर दस किए, इसने दो किए, इसने आधा किया। इसका नाम तो सर ने बताया ही है पीछे, वॉशिंग सोडा, कॉमन नाम लिख रहा हूं, आईयूपैक नाम बता दिया, ग्रीन विट्रॉल, ब्लू विट्रॉल वाइट विट्रॉल, ठीक है। ये कौन है? ये जिप्सम है, हम आगे पढ़ेंगे आज ही। और ये कौन है? पीओपी, प्लास्टर ऑफ पेरिस। ये आपको चीज़ें लर्न करनी है। इसमें 10 वाटर मॉलिक्यूल्स आ गए, इसमें 7 आ गए, इसमें 5 आ गए, इसमें फिर 10 आ गए, इसमें फिर 2 आ गए, इसमें फिर आधे आ गया, ठीक है। ये आपको समझना है अच्छे से, क्लियर है? कोई प्रॉब्लम वाटर क्रिस्टलाइजेशन की बातें आ गई। वॉशिंग सोडा, अच्छा वॉशिंग सोडा का फायदा बताओ, तो मन में सवाल आ सकता है सर वॉशिंग सोडा का फायदा तो आपने बताया नहीं। बेटा use to soften, use to soften hard water, hard water को सॉफ्ट करने में काम आता है। वॉशिंग सोडा साबुन बनाने को काम आता है, सोप मैन्युफैक्चरिंग में काम आता है, सोप मैन्युफैक्चरिंग में काम आता है, हार्ड वाटर को सॉफ्ट करने में काम आता है। इन सब जगह ये चीज़ें चलती हैं, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, क्लियर है? अच्छा एक आप मुझे बहुत सारी इसकी प्रेपरेशन करवा दीजिए, मैं आपकी इसको प्रेपरेशन भी करवा दूँ। वैसे तो बहुत सिंपल है, but still I will do all as a teacher जो मेरी ड्यूटीज़ हैं। ये मेरे पास सोडियम कार्बोनेट है, इसमें मैंने 10 वाटर के मॉलिक्यूल्स डाल दिए, क्या बन गया मेरा? ये बन गया। ये कौन है? ये वॉशिंग सोडा आ गया। ये इसकी प्रेपरेशन आ गई। करेक्ट है सारी क्लास। आप इसको हीट कर दोगे तो वाइसा वर्सा उल्टा रिएक्शन हो जाएगा, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। आओ जी नेक्स्ट लास्ट टॉपिक आज का आता है हमारा मेरा प्यारे बच्चों, वो लास्ट टॉपिक इस चैप्टर का है, उसका नाम है लास्ट टॉपिक का मेरे प्यारे बच्चों POP, प्लास्टर ऑफ पेरिस। इसका formula calcium sulphate dot half H two O. इसको देख के मुझे वो याद आता है जब बचपन में या कॉलेज में, मुझे याद है हमारे कुछ फ्रेंड्स होते थे, इनफैक्ट हम भी उनमें से एक, स्कूल और कॉलेज में हमें स्कूल में सहानुभूति चाहिए होती थी, मतलब किसी से दया चाहिए, किसी से अफेक्शन चाहिए, किसी से प्यार चाहिए, किसी से मोहब्बत चाहिए। हमने एक प्लास्टर बांध के सबके पास गए और सबको कहा यहाँ पे अपनी जो आप हमारे लिए फील करते हो, जो या, या हमारे लिए जो नाम रखा है वो डाल दीजिए। तो किसी ने कुछ डाला, नन्नू मन्नू शन्नू डाल दिया।
तो प्लास्टर बांधते हो उसको हम कहते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस। ठीक है, चलिए आ जाइए। इसका दूसरा नाम क्या है? कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। प्रेपरेशन करते हैं बेटा मैंने इसकी। प्रेपरेशन क्या आएगी बेटा इसकी? आपके पास जिप्सम है, और जिप्सम क्या करता है बेटा काम? बेटा अगर आप विजन की बिल्डिंग में आए हो, विजन की बिल्डिंग की जो सीलिंग है ये सारी जिप्सम की बनती है। होटल्स में जाते हो छत होती है सारी जिप्सम की बनी होती है। हार्ड है कंपाउंड काफ़ी। इसको हीट कर दीजिए। यहाँ पे थोड़ा समझना है, थोड़ा अच्छा काम है यहाँ पे। आपने हीट किया मोर देन 373 केल्विन टेम्परेचर रख दिया, हीटिंग ही, और यहाँ पे टेम्परेचर रखा लेस देन 373 केल्विन और 373 केल्विन। ठीक है, इक्वल टू और लेस देन कर दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इस केस में कैल्शियम सल्फेट बना बेटा, इस केस में ये बना, this is POP, plaster of Paris, and this is just the calcium sulphate. This is anhydrous calcium sulphate I can say. ये आपको समझना है, ठीक है। अगर मैं कैल्स पीओपी में पानी ऐड कर दूं बेटा, ये क्या बनाता है? ये मुझे जिप्सम बना देता है। ये आपको बात सीखनी है। इसके फायदे क्या हैं? फायदे बहुत सिंपल हैं। पहला फायदा इसका डेकोरेट द वॉल्स, डेकोरेशन में काम आता है, लोग दीवारों पे लगाते हैं, छत पे लगाते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस। पीओपी से घर की छतों के डिजाइन बनते हैं। Plaster the plastering the fracture, fracture में काम आता है। ठीक है, लग गया समझ। तो हमने उसके अब यूजेस कर लें इसके भाई। यूजेस ऑफ पीओपी बड़ा सिंपल ही है, एक दो यूजेस है मेजर इसके। पहला ये क्या करता है? डेकोरेटिंग द वॉल, ये वॉल को डेकोरेट करता है एंड इट्स आइटम्स। ठीक है। दूसरा फ्रैक्चर्ड बोन को, को हम प्लास्टर करें अगर, वो पीओपी से करते हैं। तीसरा जैसे मैंने बताया, अगर पीओपी, ये पीओपी है, इसमें अगर पानी डाल दिए, पीछे साइड में अगर अगर पानी डाल दीजिए, ये क्या बनाता है? जिप्सम। और जिप्सम फिर दीवारें बनाने के, छत को बनाने में काम आता है। ये तीनों इसके यूज बन जाते हैं। अच्छा, पेपर में एक सवाल आता है, वही इस, इसके ऊपर होता है। पेपर में एक सवाल आता है, why POP stored, why POP stored in moisture proof containers. कारण अगर मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर में नहीं रखा तो क्या बना देगा भाई? जिप्सम बना देगा, वो पीओपी रहेगा ही नहीं। अगर पीओपी को आपने मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर में नहीं रखा तो वो तो जिप्सम बना देगा, इसलिए उसे रखना पड़ता है। एक और बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ से बनता है। सवाल है, मान लीजिए कि इसके ऊपर नहीं है, टॉपिक कोई और है, बट सवाल याद आ गया एकदम माइंड में। ये टेस्ट ट्यूब ए है, ये टेस्ट ट्यूब बी है। इस टेस्ट ट्यूब में डाला एच सी एल एसिड और इसमें मैंने डाला एसिटिक एसिड, ठीक है, इन मान लीजिए डाला, ठीक है, इसमें जिंक, दोनों में मेटल है, दोनों में जिंक है। कहता बताओ ज्यादा फिजिंग, ज्यादा फिजिंग कहाँ पे होगी? कहता फिजिंग जो ज्यादा होनी है वो होगी इन टेस्ट ट्यूब ए। कहता क्यों? कहता क्योंकि एच सी एल एसिड जो है वो स्ट्रॉन्ग एसिड है, उसके आयन ज़्यादा फर्निश होंगे और ये एक वीक एसिड। ऐसे बहुत सारे आपके पेपर में सवाल बनेंगे बेटा, ठीक है। ए टेस्ट ट्यूब में होगा कि वो जो है H C L is very strong acid, it will furnish more ions, ठीक है, इसके greater number of ions furnish करेंगे और उसमें बेटा लेस नंबर ऑफ आयंस आएंगे, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। तो ये आज हमने पढ़ा एसिड बेसिस ऑफ सॉल्ट। मुझे उम्मीद है अगर आप ये मेरी पूरी क्लास देखो, चाहे आपने यूट्यूब पे देखी, चाहे फ्रेंड की ऐप पे देखी, चाहे विजन की ऐप पे देखी, चाहे मेरी वेबसाइट पे देखी, अगर आपने ये क्लास देखी आपकी ज़िंदगी में एक चैप्टर 10th का 100% हो जाएगा, ये मेरा आपसे प्रॉमिस है। करना क्या है, आप बस जैसे मैंने बताया स्टार्टिंग में रिक्वेस्ट लगाई थी, पढ़ना है, मेहनत करनी है, उस परमात्मा को मानना है और अपनी पूरी मेहनत से शिद्दत से इस बार सीबीएसई में नंबर निकालना है। मैं अगली बार फिर मिलूंगा आपको क्लास में इसके प्रैक्टिस क्वेश्चंस के साथ, ठीक है। Till that have a good day.